नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। दोस्तों आज बहुत ही जबरदस्त वीडियो आपके लिए लेकर आया हूं। 50 mcq क्वेश्चंस हैं जो कि previous years questions latest exam pattern पर सेट करके ये टेस्ट वीडियो मैंने बनाया है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये 50 क्वेश्चन gk के सेक्शन में हमेशा पूछे जाते हैं, तो इनको याद कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा और वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न, जिस काल का कोई लिखित विवरण उपलब्ध नहीं हो उसे हम किस नाम से जानते हैं? तो जिस काल का कोई लिखित विवरण नहीं है उसे हम प्रागैतिहासिक काल के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर प्रा प्रागैतिहासिक काल सही उत्तर हो जाएगा। आदि मानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया था? तो आदि मानव ने सबसे पहले पालतू बनाया था कुत्ते को। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक होमोसेपियंस मानव का उद्भव किस काल में हुआ है? तो आधुनिक होमोसेपियंस मानव का उद्भव जो है यह हुआ है उच्च पुरापाषाण काल में। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मानव ने आग का प्रयोग किस काल में प्रारंभ किया था? तो मानव ने आग का प्रयोग जो है यह नव पाषाण काल में प्रारंभ किया था। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? तो मानव ने सबसे पहले प्रयोग किया था तांबा धातु का। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत किन संस्कृतियों को रखा गया है? तो प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत पाषाण संस्कृतियों को रखा गया है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। मानवों द्वारा उपयोग में लाई गई पहली फसल कौन सी थी? तो मानवों के द्वारा उपयोग में लाई गई पहली फसल गेहूं थी। ऑप्शन नंबर गेहूं प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। मानव खाद्य पदार्थों का उत्पादक एवं उपभोक्ता कब बना? तो मानव खाद्य पदार्थों का उत्पादक और उपभोक्ता जो है यह बना था नव पाषाण काल में। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन से पुरातत्वविद या पुरातत्ववेत्ता हड़प्पा के उत्खनन से संबंधित हैं? तो पुरातत्वविद या पुरातत्ववेत्ता हड़प्पा के उत्खनन से जो संबंधित हैं उनका नाम है Dayaram Sahni ji. Option number A सही उत्तर हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता मानव इतिहास के किस काल से संबंधित है? तो सिंधु घाटी सभ्यता मानव इतिहास के आद्य ऐतिहासिक काल से संबंधित है। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा के स्थलों में कांस्य नर्तकी की मूर्ति कहां से प्राप्त हुई है? तो हड़प्पा के स्थलों में कांस्य नर्तकी की मूर्ति जो है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा कथन असत्य है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का कि सिंधु घाटी सभ्यता से गाय की अंकित मोहरों की सबसे कम संख्या प्राप्त हुई है, यह कथन असत्य है।
अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पशुपति की मुहर कहाँ से मिलती है? तो प्रसिद्ध पशुपति की मुहर जो है यह मोहनजोदड़ो नामक स्थान से मिलती है। सिंधु सभ्यता में गोदीवाड़ा का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो डॉकयार्ड गोदीवाड़ा का साक्ष्य जो है यह लोथल से मिला है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो सिंधु सभ्यता में विशाल स्नानागार मोहनजोदड़ो नामक स्थान से प्राप्त हुआ है। कौन सी जोड़ी इनमें से असत्य है? ये सभ्यता संबंधित नगर हैं और जो नगर जिस सागर के तट पर हैं उनका नाम दिया हुआ है। तो हड़प्पा सिंधु, मोहनजोदड़ो सिंधु, कालीबंगा घाघर, आलमगीरपुर हिंडन। तो हड़प्पा जो है यह सिंधु नदी के किनारे नहीं, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, यह जोड़ी असत्य है। अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता की सर्वमान्य तिथि क्या है? तो 2500 से 1750 ईसा पूर्व सिंधु सभ्यता की सर्वमान्य तिथि है। भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? तो भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ गुप्त काल से माना जाता है। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक आर्य किसकी पूजा करते थे? तो ऋग्वैदिक आर्य जो हैं यह प्रकृति की पूजा करते थे, नेचर की पूजा करते थे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आर्य भारत में सबसे पहले कहां पर बसे थे? तो आर्य भारत में सबसे पहले सप्त सैंधव प्रदेश में बसे थे, राइट आंसर हो जाएगा। आर्यों का मूल निवास स्थान क्या था? तो एशिया माइनर आर्यों का मूल निवास स्थान था। गायत्री मंत्र किससे संबंधित है? तो गायत्री मंत्र जो है यह ऋग्वेद से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते जो है यह मुंडकोपनिषद से लिया गया है। Option number B right answer हो जाएगा। ऋग्वेद का नवा मंडल किस एक को समर्पित सूक्तों का संग्रह है? तो ऋग्वेद का नवा मंडल जो है सोम को समर्पित सूक्तों का संग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीनतम वेद ऋग्वेद है। Option number A right answer हो जाएगा। उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान किस देवता को मिला है? तो उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान प्रजापति देवता को मिला है। ऑप्शन नंबर प्रजापति प्रश्न का सही उत्तर है। कौन सा कथन इनमें से असत्य है? तो चलिए देख लेते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों को सभा में प्रवेश की अनुमति थी, जबकि ऋग्वैदिक काल में ऐसा नहीं था। यह कथन इस प्रश्न के लिए असत्य है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों को आ, माफ करिएगा, क्वेश्चन है असत्य कथन को चुनना है आपके लिए, नदियों के प्राचीनतम नाम और आधुनिक नाम। तो यहां पर आपका ऑप्शन सामने है, तो राइट आंसर हो जाएगा शुत्रादि और स्वात, यह आधुनिक नाम जो है यह कथन असत्य है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
किस वेद की रचना गद्य और पद्य दोनों में की गई है? तो यजुर्वेद वेद की रचना जो है गद्य और पद्य दोनों में की गई है। कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर महाजनपद और उनकी राजधानियों के नाम है। तो कुरु की इंद्रप्रस्थ, मगध की गिरिव्रज, मल्ल की कुशावती, चेदी पोटली जो है यह जो है गलत है, राइट आंसर हो जाएगा। पाटलिपुत्र नगर का संस्थापक कौन है? तो पाटलिपुत्र नगर के संस्थापक उदयन है, हर्यक वंशी अजात शत्रु का पुत्र, जिन्होंने 461 ईसा पूर्व से 445 ईसा पूर्व तक शासन किया था। किस शासक को कुणिक की उपाधि दी गई थी? तो कुणिक की उपाधि अजात शत्रु को दी गई थी। ऑप्शन नंबर अजात शत्रु सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर के समय मगध पर किसका शासन था? तो सिकंदर के समय जो है मगध पर घनानंद अथवा घनानंद का शासन था, जो मगध के नंद वंश का अंतिम राजा था। काला शोक की राजधानी का नाम क्या था? तो काला शोक की राजधानी का नाम पाटलिपुत्र है। ऑप्शन नंबर पाटलिपुत्र सही उत्तर हो जाएगा। किसे सर्वक्षत्रांतक अर्थात क्षत्रियों का नाश करने वाला कहा गया है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा महापद्म नंद को, जिन्होंने 343 से 321 ईसा पूर्व मगध के नंद वंश के शासक के रूप में शासन किया था। इनका नाम उग्रसेन राइट आंसर हो जाएगा। सिकंदर का कहाँ, सिकंदर जो है कहाँ का शासक था? तो सिकंदर मकदूनिया का शासक था। सिकंदर और पोरस के बीच युद्ध झेलम का युद्ध या हाइडेस्पिसीस का युद्ध कब हुआ था? तो सिकंदर और पोरस के बीच में प्रसिद्ध झेलम का युद्ध या हाइडोस्पिसीस का युद्ध जो है 326 ईसा पूर्व हुआ था। जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर कौन थे? तो महावीर स्वामी जी जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर थे। महावीर ने जैन धर्म में पूर्व से प्रतिपादित चार महाव्रतों में कौन सा पांचवा व्रत जोड़ा था? तो महावीर जैन ने जैन धर्म के पूर्व से प्रतिपादित चार महाव्रतों में पांचवा व्रत जो है ये ब्रह्मचर्य जोड़ा था। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। जैन धर्म में त्रिरत्न का नाम क्या था? तो सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण उपरोक्त सभी जैन धर्म के त्रिरत्न के रूप में जाने जाते हैं। महावीर ने किस भाषा में उपदेश दिया था? तो महावीर ने प्राकृत भाषा में उपदेश दिया था। महावीर का जन्म कहां पर हुआ था? तो वैशाली ग्राम में महावीर जी का जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन है, प्रथम जैन संगति कहां पर आयोजित की गई थी? तो पहली जैन संगति पाटलिपुत्र में आयोजित की गई थी। कौन सा कथन इनमें से सत्य है? तो जैन धर्म के सप्तभंगी ज्ञान को स्यादवाद कहा जाता है। महावीर स्वामी की मृत्यु पावापुरी में हुई थी। जैन धर्म आत्मा को मान्यता देता है। उपरोक्त सभी कथन इस क्वेश्चन के लिए सत्य हैं। अगला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहां पर दिया था? तो सारनाथ में महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था। महात्मा बुद्ध ने उपदेश देने हेतु किस भाषा का प्रयोग किया था? तो पाली भाषा का प्रयोग महात्मा बुद्ध ने उपदेश देने हेतु किया था। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न का नाम क्या है? तो बुद्ध, धम्म और संघ, यह प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। बौद्ध धर्म के ये त्रिरत्न हैं। किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भाग हीनयान और महायान में बट गया था? तो कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भागों हीनयान और महायान में बांटा गया था।
महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को क्या कहते हैं? तो धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से महात्मा बुद्ध के द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को जाना जाता है। बौद्ध संगतियों में कौन सुमेलित नहीं है? तो बौद्ध संगति और उसके शासक के समय का नाम है। तो यहाँ पर चतुर्थ संगति हर्षवर्धन के समय जो है यह सुमेलित नहीं है, बाकी सब सही है। प्रथम संगति अजातशत्रु, द्वितीय संगति कालाशोक, तृतीय संगति अशोक के समय। तो ये सभी उत्तर सही हैं। तो दोस्तों ये थे 50 क्वेश्चंस की सीरीज। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं science के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हर exam के लिए मास्टर वीडियो है। रिपीट पर पूछे जाने वाले ये प्रश्न हर exam के लिए स्पेशल हैं, तो आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। पुराने वीडियोस देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट में जरूर विजिट करें। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, इमारती काष्ठ वृक्ष का कौन सा ऊतक होता है? तो जिन पेड़ की लकड़ियों से हम इमारती काम, मतलब जो घर के फर्नीचर्स होते हैं या इमारती उपयोग के काम होते हैं, उन लकड़ियों में द्वितीयक जाइलम जो है वह प्राथमिकता से उपस्थित होता है। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अश्वगंधा तथा अफीम के पौधे के किन किन भागों से औषधीय महत्व के पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं? अश्वगंधा और अफीम, इन दोनों से औषधियां बनाई जाती हैं। तो आपको बताना है इनमें से कौन से भाग हैं जिससे औषधीय महत्व के पदार्थ प्राप्त होते हैं। तो अश्वगंधा के मूल मतलब जड़ से, और जो अफीम होता है उसके कच्चे फलों के दूध से हमारे लिए औषधीय पदार्थ प्राप्त होते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, गोसीपियम किस पौधे का वैज्ञानिक नाम है? गोसीपियम किस पौधे का वैज्ञानिक नाम है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा कपास का वैज्ञानिक नाम है गोसीपियम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मधुमक्खी पालन के लिए सर्वाधिक प्रयुक्त की जाने वाली प्रजाति कौन सी है? मधुमक्खी पालन किया जाता है, लेकिन वह मधुमक्खी की कौन सी प्रजाति है जिसको मधुमक्खी पालन के लिए सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाता है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा A mellifera. Option number C प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ए मेलीफेरा प्रजाति की जो मक्खियां होती हैं मधुमक्खी पालन के लिए उनका सबसे ज्यादा प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मधुमक्खी के छत्ते में पाई जाने वाली मधुमक्खियों के कितने प्रकार होते हैं? तो मधुमक्खी के छत्ते में जो मधुमक्खियां पाई जाती हैं उनके तीन प्रकार होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, रानी, आर्मी और जनता, है ना, तीन प्रकार की। शुद्ध शहद सुरक्षित कितने समय तक रह सकता है? शुद्ध शहद कितने समय तक सुरक्षित रह सकता है? तो शुद्ध शहद जो है हजारों वर्षों तक सुरक्षित रह सकता है अगर उसको आप सही तरीके से रख रहे हैं तो।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, रेशम कीट पालन का प्रचलन सर्वप्रथम किस देश में माना जाता है? रेशम कीट के पालन का प्रचलन सबसे पहले किस देश में माना जाता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा चीन देश में रेशम कीट का पालन सबसे पहले माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक वृक्क अर्थात किडनी लगभग एक करोड़ तीस लाख वृक्क नलिकाओं से मिलकर बनती हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं? तो प्रत्येक किडनी, प्रत्येक वक्र एक करोड़ तीस लाख वृक्क नलिकाओं से मिलकर बनते हैं, इन्हें हम कहते हैं option number nephron. Right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर नेफ्रॉन। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मूत्र अम्लीय होता है, इसका पीएच मान कितना होता है? मूत्र अम्लीय होता है, इसका पीएच मान कितना होता है? तो यूरिन का पीएच मान 6 होता है। आपको पता है कि जो कम संख्या होती है वो अम्ल की होती है, ज्यादा संख्या होती है वो क्षार की होती है, और 7 जो रहता है वो उदासीन रहता है। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए मूत्र का अम्लीय मान कितना होता है, तो वह 6 होता है। मनुष्य का तंत्रिका तंत्र कितने भागों में बटा हुआ है? मनुष्य का तंत्रिका तंत्र कितने भागों में बटा हुआ है? तो यह 3 भागों में बटा हुआ है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो लगभग 1400 ग्राम, 1350 से 1400 ग्राम मनुष्य के मस्तिष्क का वजन होता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, मनुष्य का कंकाल तंत्र कितने भागों का बना होता है? तो अभी हमने तंत्रिका तंत्र पढ़ा, अब हम पढ़ रहे हैं कंकाल तंत्र। मनुष्य का कंकाल तंत्र जो है यह दो भागों का बना होता है, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो यहां पर रतौंधी रोग विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है जो आंखों से संबंधित है। विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग होता है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? इनमें से राइट आंसर क्या है? तो विटामिन डी की कमी से जो है रिकेट्स रोग होता है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर रिकेट्स प्रश्न का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ई की कमी से जनन शक्ति का कम हो जाना, ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए, मा-, माफ करिएगा, ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। जनन शक्ति कम हो जाना या नपुंसकता भी इसे हम कह सकते हैं। विटामिन के की कमी से कौन सा रोग होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो विटामिन के की कमी से होने वाला रोग है रक्त का थक्का ना बनना। अगर चोट लगती है तो शरीर से रक्त बहता ही रहता है, थक्का नहीं बनता है, तो यह विटामिन के की कमी से होने वाला रोग है। अगला क्वेश्चन है, बीज सुधार का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? बीज सुधार का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? तो बीज सुधार का प्रमुख उद्देश्य अधिक उपज बनाना, ऑप्शन नंबर अधिक उपज प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा।
चावल की उन्नत किस्म इनमें से कौन सी है? ये सभी चावल की किस्मों से संबंधित हैं। इनमें से उन्नत किस्म, अच्छी क्वालिटी चावल की कौन सी है जो कम में ज्यादा पैदावार देती है? तो चावल की उत्तम किस्म जो है पूसा बासमती है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। पौधे को हाइड्रोजन की प्राप्ति किससे होती है? पौधे को हाइड्रोजन की प्राप्ति किससे होती है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पौधों को हाइड्रोजन की प्राप्ति जो है यह जल से होती है। जल प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर के भीतर रक्त परिभ्रमण में लगभग कितना समय लगता है? शरीर के भीतर रक्त परिभ्रमण में लगभग कितना समय लगता है? तो शरीर के भीतर रक्त परिभ्रमण में 23 सेकंड का समय लगता है। Option number D right answer हो जाएगा। शोधकर्ताओं द्वारा यह सिद्ध किया गया है कि मनुष्य के शरीर में लगभग कितने बाल होते हैं। शोधकर्ताओं के द्वारा यह सिद्ध किया गया है कि मनुष्य के शरीर में लगभग कितने बाल होते हैं। तो मनुष्य के शरीर में लगभग 50 लाख बाल होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। एक बार सांस लेने की क्रिया में कितने सेकंड का समय लगता है? एक बार सांस लेने की क्रिया में कितने सेकंड का समय लगता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 5 सेकंड का समय लगता है। सांस लेने की क्रिया में सांस का लेना, रोक कर फिर छोड़ना दोनों शामिल है, तो 5 सेकंड का समय लगता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, हृदय गति के कम हो जाने पर इसे सामान्य अवस्था में लाने हेतु किसका प्रयोग करते हैं? हृदय गति के कम हो जाने पर इसे सामान्य अवस्था में लाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो हम पेस मेकर का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, पेस मेकर का प्रयोग किया जाता है। मनुष्यों के भोजन पाचन की संपूर्ण क्रिया कितनी अवस्थाओं में पूर्ण होती है? मनुष्य के भोजन पाचन की संपूर्ण क्रिया कितने अवस्था में पूर्ण होती है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, यह 5 अवस्थाओं में पूर्ण होती है। अमाशय में भोजन लगभग कितने समय तक रहता है? अमाशय में भोजन लगभग कितने समय तक रहता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, अमाशय में लगभग 4 घंटे तक भोजन रहता है। ऑप्शन नंबर 4 घंटे सही उत्तर हो जाएगा। अमाशय से निकलने वाले जठर रस में कितने एंजाइम होते हैं? तो अमाशय से निकलने वाले जठर रस में पेप्सिन और रेनिन दो एंजाइम होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। निम्न में से आंतरिक रस कौन सा है? आंतों का रस कौन सा है? राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए आंतरिक रस क्षारीय प्रकृति का होता है। ऑप्शन नंबर क्षारीय प्रकृति सही उत्तर हो जाएगा। एक स्वस्थ मनुष्य में प्रतिदिन लगभग कितना आंतरिक रस स्रावित होता है? तो एक स्वस्थ मनुष्य में प्रतिदिन लगभग 2 लीटर आंतरिक रस स्रावित होता है। राइट आंसर है। लैंगरहैंस की दीपिकाओं की खोज किस चिकित्सा शास्त्री ने की थी? तो लैंगरहैंस की दीपिकाओं की खोज जो है लैंगरहैंस ने ही की थी, इन्हीं के नाम पर इनका नाम पड़ा हुआ है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर है। इंसुलिन के अल्प स्रावण से कौन सा रोग होता है? तो अगर हमारे शरीर में इंसुलिन के स्रावण की प्रकृति जो है नियमित नहीं रहती है तो मधुमेह रोग, जिसे हम शुगर के नाम से जानते हैं, मधुमेह रोग हो जाता है। रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज किसने की थी? तो रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज विलियम हार्वे के द्वारा की गई है।
विलियम हार्वे ने रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज कब की थी? तो विलियम हार्वे ने रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज जो है 1628 ईस्वी में की थी। सही उत्तर हो जाएगा 1628 ईस्वी। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, एक स्वस्थ मनुष्य में हृदय का भार लगभग कितना होता है? तो एक स्वस्थ मनुष्य में हृदय का भार लगभग 300 ग्राम तक होता है। ऑप्शन नंबर 300 ग्राम सही उत्तर है। मनुष्य का हृदय कितने कोष्ठों का बना होता है? राइट आंसर क्या है? तो मनुष्य का हृदय जो है चार कोष्ठों का बना होता है। ऑप्शन नंबर दो आलिंद दो निलय सही उत्तर हो जाएगा। शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनी क्या कहलाती है? तो शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनियों को हम शिरा के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर शिरा प्रश्न का सही उत्तर है। हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनियां क्या कहलाती हैं? तो हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनियां धमनी कहलाती हैं। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। भ्रूण अवस्था में एक हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? तो भ्रूण अवस्था में हृदय एक मिनट में लगभग 150 बार धड़कता है। राइट आंसर हो जाएगा। एक धड़कन में लगभग कितना रक्त पंप होता है? तो एक धड़कन में लगभग लगभग 70 मिलीलीटर रक्त पंप होता है। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सामान्य मनुष्य का रक्तदाब कितना होता है? तो सामान्य मनुष्य का रक्तदाब 120 80 mmHg राइट आंसर हो जाएगा सिस्टोलिक डायस्टोलिक। निम्न में से मनुष्य में प्रमुख उत्सर्जी अंग कौन सा है? तो यकृत, खाल, वृक्क ये सभी उत्सर्जन का काम करते हैं, तो प्रमुख उत्सर्जी अंगों में इनका हम नाम ले सकते हैं। मनुष्य के कशेरुक दंड में कितनी कशेरुकाएं होती हैं? तो मनुष्य की स्पाइन में कशेरुक दंड में जो है 33 कशेरुकाएं उपस्थित होती हैं। मनुष्य के सिर में अंतः कंकाल के भाग में खोपड़ी कहते हैं उसे, जिसे उसमें कितनी अस्थियां उपस्थित होती है? तो अंतः कंकाल के भाग को खोपड़ी कहते हैं और इसमें 29 हड्डियां होती हैं। राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कंकाल तंत्र को क्या कहा जाता है? तो कंकाल तंत्र को, माफ करिएगा, कंकाल तंत्र का काम क्या है? तो कंकाल तंत्र शरीर के कोमल अंगों को सुरक्षा प्रदान करता है, शरीर को निश्चित आकार प्रदान करता है, पेशियों को जुड़ने का आधार प्रदान करता है। ये सभी काम कंकाल तंत्र करता है। एक वयस्क मनुष्य के शरीर में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो वयस्क मनुष्य के शरीर में हड्डियों की कुल संख्या 206 होती है। मनुष्य के बाल्यावस्था में हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो 208 हड्डियां होती हैं मनुष्य की बाल्यावस्था में शरीर में। शरीर के मनुष्य के सिर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो अभी हमने बात करी 29 हड्डियां होती हैं मनुष्य के सिर में। प्रारंभ में रीढ़ की हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो रीढ़ की हड्डियों की कुल संख्या 33 33 होती है। विकसित होने पर रीढ़ की कुल हड्डियों की संख्या कितनी हो जाती है? तो विकसित होने पर रीढ़ की कुल हड्डियों की संख्या 26 हो जाती है। राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे science के मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चंस। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल knowledge पंडित पर। दोस्तों, मैं आपके लिए 5000 क्वेश्चंस की सीरीज लेकर आ रहा हूं, जिसमें का ये पहला वीडियो है। हम आपके लिए 100 और 150 इन दो फॉर्मेट में रोज previous years questions one liner format में प्रस्तुत करेंगे। अगर आप पूरी सीरीज देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज का ये पहला वीडियो है, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है। सबसे पहला प्रश्न है, भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिण में किसी स्थान पर दी गई कोणीय दूरी क्या कहलाती है? तो इसे हम अक्षांश के नाम से जानते हैं। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर किसे कहते हैं? तो तेईस सही एक बटा दो डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहलाती है। धरातल पर एक डिग्री अक्षांश की दूरी कितने किलोमीटर के बराबर होती है? तो एक डिग्री अक्षांश 111 किलोमीटर के बराबर होती है। भूमध्य रेखा के अतिरिक्त कौन सी अक्षांश रेखा पृथ्वी को दो बराबर अक्षांश वृत्त से कहां से होकर जाती है जो? तो भूमध्य रेखा के अतिरिक्त पृथ्वी को जो दो बराबर अक्षांश वृत्त में बांटती है, ये मालागासी अक्षांश रेखा से होकर निकलती है। वह काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो भागों में बांटती है उसे क्या कहते हैं? तो वह भूमध्य रेखा कहलाती है। छियासठ सही एक बटा दो डिग्री दक्षिणी अक्षांश वृत्त कहां से होकर जाता है? तो यह मालागासी नामक स्थान से होकर जाता है। वह काल्पनिक रेखा जो भूमध्य रेखा को समकोण पर काटती है क्या कहलाती है? तो उसे हम देशांतर रेखा कहते हैं। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे हम गोरे के नाम से जानते हैं। एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितने समय का अंतराल होता है? तो चार मिनट का अंतराल होता है। किस अक्षांश रेखा पर रात दिन समान होते हैं? भूमध्य रेखा पर रात दिन समान होते हैं। एक डिग्री अक्षांश की सबसे अधिकतम दूरी कहाँ होती है? तो विषुवत रेखा प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है? तो 180 कुल अक्षांश है। कुल देशांतरों की संख्या कितनी है? तो 360 कुल देशांतर है। विषुवत रेखा के समांतर काल्पनिक रेखाएं क्या कहलाती हैं? तो इन्हें हम अक्षांश रेखा कहते हैं। पृथ्वी के उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो इसे हम देशांतर रेखा कहते हैं। प्रधान मध्याह्न रेखा किस स्थान से होकर गुजरती है? तो यह ग्रीनविच से होकर गुजरती है। ग्रीनविच क्या है? तो जीरो डिग्री देशांतर ग्रीनविच कहलाती है। पृथ्वी पर एक घंटे में कितने देशांतर घूमती है पृथ्वी? तो एक घंटे में पृथ्वी पंद्रह डिग्री देशांतर जो है घूम जाती है। दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश क्या है? तो नब्बे डिग्री दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश है। दो स्थानों के देशांतर में एक डिग्री का अंतर होने पर उस समय अंतराल में कितना अंतर होगा? तो चार मिनट का अंतर होगा। विश्व का कौन सा नगर भूमध्य रेखा के सबसे निकट है? तो सिंगापुर सही उत्तर हो जाएगा। देशांतर रेखाएं किस दिशा में, किस दिशा, किस दिशा में, किस दिशा में खींची जाती हैं? तो उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा में खींची जाती हैं देशांतर रेखाएं। भूमध्य रेखा की ओर जाने पर देशांतरों के बीच की दूरी पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो बीच की दूरी बढ़ती है। भूमध्य रेखा से ऊपर जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री तक क्या कहलाता है? तो इसे हम उत्तरी गोलार्ध कहते हैं। भूमध्य रेखा के नीचे जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री क्या कहलाता है? तो इसे हम दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। हमारी पृथ्वी किस गोलार्ध में है, हमारा भारत किस गोलार्ध में है, कमेंट करके बताइए।
अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण कब किया गया था? तो अठारह सौ चौरासी में किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किसे कहते हैं? तो 180 डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किससे सबसे निकट है? तो यह 180 डिग्री पूर्वी व पश्चिमी देशांतर के सबसे निकट है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा टेढ़ी मेढ़ी क्यों है? तो समय और तिथि के अंतर को समाप्त करने के लिए यह टेढ़ी मेढ़ी है। उत्तरी प्रशांत महासागर में अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के विचलन का क्या कारण है? तो एल्यूशियन द्वीप समूह प्रश्न का सही उत्तर है। यदि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर 12 बज रहे हो तो भारत का मानक समय क्या होगा? तो पांच बजकर तीस मिनट सही उत्तर हो जाएगा। पृथ्वी को कितने पृथ्वी को कितने समय कटिबंधों में बांटा गया है? तो पृथ्वी को 24 समय कटिबंधों में बांटा गया है। भारत का मानक समय किस देशांतर से लिया गया है? तो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी मानक समय भारत से इस देशांतर से लिया गया है। मानक समय का समय किस स्थान से लिया गया है? तो इलाहाबाद के निकट नैनी नामक स्थान से लिया गया है। भारत के मानक समय और ग्रीनविच मानक समय में कितना अंतर है? तो पांच घंटे तीस मिनट का अंतर है। भारत के सबसे पूर्वी और पश्चिमी स्थानों में कितनी बार विचलन होता है? तो चार बार विचलित होता है। पृथ्वी के दो स्थानों की स्थिति के अनुदैर्ध्य अंतर का 15 डिग्री है तो स्थानीय समय में कितना अंतर होगा? तो अनुदैर्ध्य का अंतर 15 डिग्री है तो स्थानीय समय में एक घंटे का अंतर होगा। ग्रीनविच किस देश में है? तो यह यूनाइटेड किंगडम में स्थित है। एक देशांतर को पार करने में दो स्थानों के स्थानीय समय के बीच में कितना अंतर होता है? तो चार मिनट का अंतर होता है। संपूर्ण विश्व का प्रमाणिक समय क्या है? तो जीरो डिग्री देशांतर है। पूर्व से पश्चिम की ओर जाने वाले जहाज तिथि रेखा को पार करने पर अपना कैलेंडर कितने दिन आगे कर देते हैं? तो एक दिन आगे कर देते हैं। 24 घंटे में सूर्य के सामने कितने देशांतर गुजर जाते हैं? तो 360 गुजर जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किस सागर से गुजरती है? तो आर्कटिक सागर और प्रशांत महासागर से गुजरती है। विश्व को कितने समय जोन में बांटा गया है? तो 24 जोन प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। भारत किस समय जोन में है? तो समय जोन नंबर वन में भारत है। किस स्थान पर प्रमाणिक समय और स्थानीय समय समान है भारत में? तो नैनी इलाहाबाद के निकट सही उत्तर हो जाएगा। वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार किया था? तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क था। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो वॉरेन हेस्टिंग था। किस यूरोपीय देश ने भारत में सबसे पहले व्यापार को फैलाया था? तो पुर्तगाल सही उत्तर हो जाएगा। वास्को डी गामा भारत कब आया था? तो चौदह में आया था। वास्को डी गामा भारत में किस स्थान पर उतरा? तो यह कालीकट पर उतरा था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो यह पुर्तगाल का रहने वाला था। किस अंग्रेज ने सम्राट जहांगीर के दरबार में आकर भेंट की थी? तो टॉमस रो सही उत्तर हो जाएगा। गोवा दमन द्वीप का उपनिवेशीकरण किसके द्वारा किया गया था? तो यह पुर्तगालियों के द्वारा किया गया था। अंग्रेजों ने अपनी प्रथम कंपनी कहाँ लगाने के लिए किससे अनुमति प्राप्त की थी? तो प्रथम कंपनी को लगाने की अनुमति जहांगीर से प्राप्त की थी। अंग्रेजों ने अपनी प्रथम फैक्ट्री कहाँ पर लगाई थी? तो सूरत में लगाई थी। समुद्र के मार्ग की खोज भारत की किसने की थी? तो वास्को डी गामा ने की थी। तृतीय कर्नाटक युद्ध की संधि का क्या नाम था? तो इसको हम पेरिस की संधि के नाम से जानते हैं। वास्को डी गामा के कालीकट पर उतरने पर उसका स्वागत किसने किया था? तो कालीकट के राजा जमोरिन ने किया था। ब्रिटिशों के साथ बेसिन की संधि किस पेशवा ने की थी? तो बाजीराव द्वितीय ने की थी। किस पुर्तगाली ने नीले पानी की नीति अपनाई थी? तो अल्फांसो डी अल्मीडा ने नीले पानी की नीति अपनाई थी।
भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। पुर्तगालियों का भारत पर पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था। भारत आने वाला प्रथम डच नागरिक कौन था? तो कार्नेलिस डहस्तमान प्रश्न का सही उत्तर है। डचों ने गोवा पर आक्रमण कब किया था? तो सोलह में डचों ने गोवा पर आक्रमण किया था। डुप्ले भारत का फ्रेंच गवर्नर कब बना था? तो 1772 में बना था। जहांगीर ने किसे खान की उपाधि दी थी? तो हॉकिंस को खान की उपाधि जहांगीर ने दी थी। अगला क्वेश्चन है, आगरा और सीकरी पहुँचने वाला पहला अंग्रेज़ व्यापारी कौन था? तो रॉल्फ फ्रिच था। डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री 1605 में कहां स्थापित की थी? तो मछलीपट्टनम में स्थापित की थी। भारत का कौन सा नगर द्वीप पर निर्मित है? तो मुंबई सही उत्तर हो जाएगा। पुर्तगालियों ने पहली व्यापारिक कोठी कहां खोली? तो कोचीन में खोली थी। अंग्रेज़ों ने अपनी पहली फैक्ट्री कब लगाई थी? तो 1612 ईस्वी में लगाई थी। किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी? तो शाह आलम द्वितीय सही उत्तर हो जाएगा। भारत में पहली बार मुद्रण मशीन का स्थापना किसने की थी? तो पुर्तगालियों ने की थी। इंटरपोलर्स कौन थे? तो अनाधिकृत व्यापारियों के रूप में सामुद्रिक लुटेरे थे। उस समय भारत का बादशाह कौन था जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी? तो अकबर उस समय बादशाह था। किस वर्ष फ्रांस की सरकार ने भारत में स्थित फ्रांसीसी बस्तियों का अधिकार भारत सरकार को सौंप दिया था? तो उन्नीस सौ चौवन सही उत्तर हो जाएगा। वांडीवाश का युद्ध कब हुआ था? तो 1760 में हुआ था। प्रशासनिक अव्यवस्था के आधार पर डलहौजी ने कौन सा राज्य ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया था? तो अवध सही उत्तर हो जाएगा। भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव कब पड़ी थी? तो अठारह में पड़ी थी। भारत में डाक टिकट किसने आरंभ किए थे? तो लॉर्ड डलहौजी ने आरंभ किए थे। अवध के स्वायत्त राज की संस्थापक कौन थे? तो शादत खान और बुरहान उन मुल्क सही उत्तर हो जाएगा। सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति किससे संबंधित है? तो वॉरेन हेस्टिंग्स से संबंधित है। किस भारतीय को रॉबर्ट क्लाइव ने बिहार का दीवान बनाया था? तो राजा शिताब राय सही उत्तर हो जाएगा। महाराजा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन थे? तो खड़क सिंह सही उत्तर है। स्थायी बंदोबस्त का सिद्धांत किसने दिया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने दिया था। सहायक संधि की प्रणाली का जनक कौन थे? तो लॉर्ड वेलेजली थे। महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र किसने पढ़कर सुनाया था? तो लॉर्ड कैनन सही उत्तर है। रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित है? तो सुरचकिया सही उत्तर हो जाएगा। किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थापित की? तो मीर कासिम सही उत्तर है। बक्सर के युद्ध सत्रह के समय दिल्ली का शासक कौन था? तो शाह आलम द्वितीय था। टीपू सुल्तान की मृत्यु कब हुई? तो सत्रह सौ निन्यानवे में हुई। डिंडीगुल क्या है? तो तमिलनाडु के एक शहर का नाम है। किसके समय में कलकत्ता उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी? तो वॉरेन हेस्टिंग्स सही उत्तर है। ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र के विस्तार का अंत किसके समय में हुआ? तो डफरिन के समय में हुआ। ठगों का दमन किसने किया था? तो कर्नल स्लीमैन ने किया था। किसने ग्रामीण जाटों को एक सैनिक शक्ति के रूप में संगठित किया? तो चूरामन सही उत्तर है। किस जाट राजा को जाटों का अफलातून एवं आदरणीय और विद्वान व्यक्ति कहा जाता है? तो सूरजमल सही उत्तर है। लोहगढ़ नामक किला किसने बनवाया था? तो बंदा बहादुर ने बनवाया था। किस मुगल बादशाह के आदेश पर बंदा बहादुर की हत्या की गई? तो फर्रुख सियार सही उत्तर है। पंजाब में सिख राज के संस्थापक कौन थे? तो रणजीत सिंह थे। रणजीत सिंह ने किस स्थान पर अधिकार करने के बाद महाराजा की उपाधि धारण की? तो लाहौर सही उत्तर है। रणजीत सिंह और अंग्रेज़ों के बीच में कौन सी संधि हुई थी? तो अमृतसर की संधि हुई थी। अमृतसर की संधि किस नदी के दोनों ओर के राज्य क्षेत्रों के बीच की सीमा निर्धारण करती थी? तो सतलज नदी से ही।
भारत के किस गवर्नर जनरल के समय सिंध का विलय अंग्रेजी राज्य में हुआ? तो लॉर्ड एलनबरो सही उत्तर है। सिंध विजय का श्रेय किसे दिया जाता है? तो सर चार्ल्स नेपियर को देते हैं। भारत में सहायक संधि का जन्मदाता कौन है? तो डुप्ले है। सहायक संधि को सुनिश्चित एवं व्यापक रूप से किसने प्रदान किया था? तो व्यापक रूप सहायक संधि को लॉर्ड वेलेजली ने प्रदान किया था। पंजाब के राजा रणजीत सिंह की राजधानी कहां पर थी? तो लाहौर थी। गोद प्रथा प्रतिबंध किस गवर्नर जनरल ने लगाया था? तो लॉर्ड डलहौजी ने लगाया था। डेनमार्क की प्रथम व्यापारिक नदी का गठन कब हुआ था? माफ करिएगा, डेनमार्क की प्रथम व्यापारिक कंपनी का गठन कब हुआ था? तो 1616 में हुआ था। किसके काल में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना हुई थी? तो हेस्टिंग्स सही उत्तर है। किस अंग्रेज को प्रशासनिक सेवा का जनक कहा जाता है? तो कॉर्नवालिस सही उत्तर है। कलकत्ता में स्थित फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की? तो लॉर्ड वेलेजली ने की थी। टेनेंसी एक्ट या काश्तकारी अधिनियम कब लागू हुआ? तो 1822 में लागू हुआ था। बैरकपुर में सैन्य विद्रोह कब हुआ था? तो 1824 में हुआ था। किस गवर्नर जनरल का कार्यकाल शिक्षा सुधारों के लिए जाना जाता है? तो विलियम बेंटिंक सही उत्तर है। कलकत्ता मेडिकल कॉलेज की स्थापना कब और किसने की थी? तो 1835 में विलियम बेंटिंक ने की थी। बालिका हत्या पर प्रतिबंध कब लगाया गया था? तो 1830 में लगाया गया था। किसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? तो चार्ल्स मैटकॉफ प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। इनाम कमीशन की स्थापना किसने की थी? तो लॉर्ड डलहौजी ने की थी। किस कर व्यवस्था के अंतर्गत किसानों से उपज का 50 प्रतिशत वसूला जाता था? तो रैयतवाड़ी व्यवस्था सही उत्तर है। नरबली प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल के कार्य में हुआ था? तो अर्थ किस नरबली प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल के कार्य में हुआ था? तो यहां पर आपका ये ऑप्शन देखिए मिसप्रिंट है, माफ करिएगा। भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अपोहन का सिद्धांत किसने दिया था? तो दादा भाई नौरोजी ने दिया था। भारत में टेलीग्राफ लाइन किसके द्वारा शुरू हुई थी? तो कलकत्ता और आगरा के बीच में डलहौजी ने शुरू करवाई थी। भारत में पहली सूती वस्त्र मिल कहां लगी थी? तो मुंबई में लगी थी। भारत में अंग्रेजों की लूट किस महत्वपूर्ण घटना के बाद शुरू हुई? तो प्लासी के युद्ध के बाद शुरू हुई। भारत में प्रथम railway लाइन किसने बिछवाई थी? तो जॉर्ज क्लार्क ने बिछवाई थी। भारत में ब्रिटिश भू राजस्व प्रणाली का अधिक लाभ किसे प्राप्त हुआ? तो जमींदारों को प्राप्त हुआ। किसके द्वारा बंगाल और बिहार में स्थायी बंदोबस्त का शुभारंभ हुआ? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस सही उत्तर है। रैयतवाड़ी व्यवस्था कब लागू हुई? तो 1820 में लागू हुई। पहली बार औपचारिक रूप से महालवाड़ी प्रथा कब लागू हुई थी? तो 1822 में लागू हुई थी। अंग्रेजी शासन में कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? बिहार सही उत्तर हो जाएगा। अठारहवीं सदी में बंगाल में वस्त्र उद्योग के पतन का कारण क्या था? तो ब्रिटेन को निर्यात करने वाले माल पर उच्च तटकर। नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण का लेखक कौन है? तो दीनबंधु मित्र है। अंग्रेजों द्वारा प्रथम कहवा बागान कहां पर लगाया गया? तो वायनाड जनपद में लगाया गया। भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना किसके कार्यकाल में हुई थी? तो लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई थी। सर थॉमस मुनरो किस भूराजस्व बंदोबस्त से संबंधित है? तो रैयतबाड़ी बंदोबस्त से संबंधित है। स्थायी बंदोबस्त के तहत जमींदारों को पूरे राजस्व का कितना प्रतिशत राज्य को देना तय हुआ था? तो 89 परसेंट सही उत्तर है। भारत में भारतीयों द्वारा अठारह सौ इक्यासी में स्थापित उनके प्रबंधन में चलने वाला सीमित देयता का प्रथम बैंक कौन सा था? तो अवध कमर्शियल बैंक था।
अंग्रेजों द्वारा पहली बार स्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू हुआ? तो मद्रास प्रेसिडेंसी और मुंबई प्रेसिडेंसी में लागू हुआ था। भारत में इस्पात का उत्पादन सर्वप्रथम कब शुरू हुआ? तो 1913 में शुरू हुआ। रेल विभाग के लिए पृथक रूप से रेल बजट कब आरंभ हुआ? तो 1924 में आरंभ हुआ। भारत में विकेंद्रीकरण का शुभारंभ किसके समय में हुआ? तो लॉर्ड मेयो के समय में हुआ। भारत और इंग्लैंड के आर्थिक हित प्रत्येक क्षेत्र में टकराते हैं, यह कथन किसका है? तो जवाहरलाल नेहरू का है। Poverty and un British rule in India के लेखक कौन है? तो दादा भाई नौरोजी हैं। भारत में आधुनिक उद्योगों की स्थापना कब प्रारंभ हुई थी? तो 1850 में प्रारंभ हुई थी। भारत में railway की स्थापना को आधुनिक उद्योगों का अग्रदूत या जननी की संज्ञा किसने दी थी? तो कार्ल मार्क्स ने दी थी। भारत में पहली पटसन मिल कहां पर स्थापित हुई थी? तो शिशरा बंगाल में स्थापित हुई थी। सर्वप्रथम लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना कहां हुई? तो बिहार में हुई। तो देखिए देखिए दोस्तों, इस स्पीड में मैंने आपको 150 क्वेश्चंस कवर करा दिए। यूं ही मैं आपके लिए 5000 क्वेश्चन की सीरीज लेकर आऊंगा। तो रोज के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। दोस्तों मैं रंजीत पांडे आपके लिए लेकर आ रहा हूं science के मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन और ये सीरीज है 2000 प्रश्नों की। तो आज के प्रश्न हम आपके सामने लेकर आए हैं। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा और पुरानी वीडियोस देखने के लिए प्लेलिस्ट में सबको एक साथ मैंने कर दिया है, आप प्लेलिस्ट देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। हर एग्जाम के लिए मास्टर वीडियो है तो अपने ग्रुप में जरूर शेयर करिएगा। सबसे पहला प्रश्न आप देख रहे हैं, पादप कोशिका में लचीलापन का कारण क्या होता है? तो पादप कोशिकाओं में लचीलेपन का मुख्य कारण होता है स्थूलोतक उपस्थित होना। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, मनीला हेम्प किसका उदाहरण है? मनीला हेम्प किसका उदाहरण है? तो मनीला हेम्प जो है ये फ्लोएम रेशे का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर फ्लोएम रेशा डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फ्लोएम रेशा मनीला हेम्प का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, शब्द जाइलम का गठन किसने किया था? जाइलम शब्द किसने दिया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो जाइलम शब्द जो है नजेली नामक वैज्ञानिक ने दिया था। ऑप्शन नंबर नजेली सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिग्निन का स्थूलंक कितने प्रकार का होता है? लिग्निन का स्थूलंक कितने प्रकार का होता है? तो लिग्निन का स्थूलंक जो है यह पांच प्रकार से होता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ये सभी पादप ऊतकों के प्रकारों के ऑप्शन है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल को हम क्या कहते हैं? कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल को हम क्या कहते हैं? तो कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल स्टोलिथ कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, स्टोलिथ कहलाते हैं कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल। निम्न में से रबर का स्रोत क्या है? रबर इनमें से किससे प्राप्त होता है? तो रबर का स्रोत इनमें से जो है हीविया प्लांट है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एस्टेरोस्क्लेरेडिस किसमें पाई जाती है? एस्टेरो रेडियस किसमें पाई जाती है? तो इसके स्टेरो एस्केलेरिडियस जो है यह चाय की पत्ती में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर चाय की पत्ती सही उत्तर हो जाएगा। मृदुतक कोशिकाओं की कोशिका भित्ति कैसी होती है? तो मृदुतक कोशिकाओं की कोशिका भित्ति जो होती है वह सेलुलोज ही होती है। ऑप्शन नंबर सेलुलोज सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपचर्म की विशेषता क्या होती है? उपचर्म की विशेषता क्या होती है? तो उपचर्म की विशेषता मरुद्भिद, ऑप्शन नंबर मरुद्भिद राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंड आच्छद किसे कहते हैं? मंड आच्छद इनमें से किसे कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा अंतस्त्वचा, ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। मंड आच्छद अंतस्त्वचा को कहते हैं। फेलोजन क्या है? फेलोजन क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा फेलोजन एक काक एधा है, ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। वार्षिक वलय कहां पर पाए जाते हैं? सही उत्तर क्या है? तो वार्षिक वलय जो है मौसम एक समान रहता है वहां के पेड़ों में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर मौसम एक समान रहता है तो वार्षिक वलय पेड़ों में उभर कर आते हैं, जिससे हमें पेड़ों की आयु का पता चलता है। पेरीडर्म किससे संबंधित है? पेरीडर्म इनमें से किससे संबंधित है? तो पेरीडर्म जो है कॉर्क, कॉर्क कैम्बियम और दूसरा वलकुट। प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह पेरीडर्म कहलाता है। कैलोस क्या कहलाता है? कैलोस इनमें से किसे कहेंगे? तो कैलोस कार्बो-, कार्बोहाइड्रेट को कहते हैं। ऑप्शन नंबर कार्बोहाइड्रेट सही उत्तर हो जाएगा। जिम्नोस्पर्म के फ्लोएम में क्या अनुपस्थित होता है? जिम्नोस्पर्म के फ्लोएम में क्या अनुपस्थित होता है? तो सहकोशिका की अनुपस्थिति, ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। सहकोशिका की अनुपस्थिति जिम्नोस्पर्म के फ्लोएम में अनुपस्थित होता है। एक जीन एक एंजाइम संकल्पना किसने दी थी? एक जीन एक एंजाइम संकल्पना किसने दी थी? तो एक जीन एक एंजाइम संकल्पना बीडल और टेटम ने दी थी। ऑप्शन नंबर बीडल और टेटम सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से एक प्रारूपिक गुणसूत्र का भाग कौन सा नहीं है? तो प्रारूपिक गुणसूत्र का भाग इनमें से नहीं है, वह है तंतुओतक। Option number B right answer हो जाएगा तंतुओतक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से लिंग सहलग्न विकार कौन सा है? लिंग सहलग्न विकार इनमें से कौन सा है? तो टर्नर सिंड्रोम लिंग सहलग्न विकार है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर है। मेंडलवाद के पुनः खोजकर्ता कौन थे? मेंडलवाद के पुनः खोजकर्ता कौन थे? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ह्यूगो डिब्रीज, कॉरेंस और शेरमेक। इन लोगों ने फिर से मेंडलवाद को दोबारा से खोजा। राइट आंसर हो जाएगा, मतलब उनके शोधों पर दोबारा से रिसर्च किया। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इनमें से कौन सा विषम युग्मजी है? इनमें से कौन विषम युग्मजी है? तो टीटी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, यह विषम युग्मजी है।
पाइसम सटाइवम का सामान्य वानस्पतिक नाम क्या है? तो पाइसम सटाइवम को हम उद्यान मटर के रूप में जानते हैं। Option number D right answer हो जाएगा। मनुष्य के एक केंद्रक प्रारूप में अलिंग सूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो मनुष्य के एक केंद्रक प्रारूप में अलिंग सूत्रों की संख्या 44 होती है। राइट आंसर हो जाएगा। जीवों के अगुणित गुणसूत्रों के सेट या जीनों को क्या कहते हैं? तो जीवों के अगुणित गुणसूत्र या सेटों के या जीनों को जो है, हम जीनोम के नाम से जानते हैं। सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लक्षणों को नियंत्रित करने वाली आधुनिक इकाई क्या कहलाती है? तो लक्षणों को नियंत्रण करने वाली आधुनिक इकाई जीन कहलाती है। ऑप्शन नंबर जीन सही उत्तर है। जीन तथा जेनेटिक्स पदों का उपयोग सर्वप्रथम किन किन ने किया था? तो जीन तथा जेनेटिक्स पदों का उपयोग सर्वप्रथम जो है जोहानसन और बैटन ने कहा था, बेटसन, जॉनसन और बेटसन ने किया था। अगला प्रश्न है, जैव प्रौद्योगिकी शब्द का नाम किस वैज्ञानिक ने दिया है? तो जैव प्रौद्योगिकी शब्द का नाम जो है कार्ल, किसने दिया है? Karl Ereky. Option number C प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्रतिजैविक पेनिसिलिन इनमें से किससे प्राप्त की जाती है? तो पेनिसिलिन प्रतिजैविक के रूप में जो प्रयोग होती है वह पेनिसिलियम नोटेटम से प्राप्त की जाती है। रॉसलिन संस्था जो कि एडिनबर्ग में है, इसके वैज्ञानिक ने भेड़ के प्रतिरूप डॉली को बनाने में सफलता प्राप्त की थी। इनका नाम क्या है? तो भेड़ के प्रारूप जिसका नाम डॉली था, पहली क्लोन भेड़ थी, इनका नाम था Ian Wilmut. Option number Ian Wilmut सही उत्तर हो जाएगा। जीवाणुओं में उपस्थित अतिरिक्त वर्तुल डीएनए को क्या कहते हैं? तो जीवाणुओं में उपस्थित अतिरिक्त वर्तुल डीएनए जो है प्लाज्मिड के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर प्लाज्मिड सही उत्तर है। पर्यावरण में उग रहे किसी पादप का संबंध किससे होता है? तो पर्यावरण में उग रहे किसी पादप का संबंध उस क्षेत्र की मृदा से, उस क्षेत्र में उपलब्ध प्रकाश से, क्षेत्र के अन्य पादपों से। उपरोक्त सभी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। प्राकृतिक प्रकृति में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो प्रकृति में ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य है। राइट आंसर हो जाएगा। ग्रीन हाउस प्रभाव किस गैस की वायुमंडल में सांद्रता बढ़ाने से उत्पन्न होता है? तो ग्रीन हाउस प्रभाव जो है यह कार्बन डाइऑक्साइड गैस की वायुमंडल में सांद्रता बढ़ाने से उत्पन्न होता है। प्रकृति में जैविक क्रियाओं हेतु उपलब्ध जल की प्रतिशतता कितनी है? तो जैविक क्रियाओं हेतु प्रकृति में उपलब्ध जल की प्रतिशतता एक प्रतिशत है। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जीन निम्न में से किससे बने होते हैं? तो जीन जो है डीएनए से बने होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा डीएनए। निम्न में से कौन सा तत्व पौधों का सूक्ष्म पोषक है? तो बोरोन पोषक तत्व जो है पौधों का सूक्ष्म पोषक है। इनमें से वर्मी कंपोस्ट बनाने वाला जीव कौन सा है? तो केंचुआ वर्मी कंपोस्ट बनाने वाला जीव है। अविकल्पी परजीवी समूह कौन सा है? तो अविकल्पी परजीवी समूह जो है विषाणु है। राइट आंसर हो जाएगा।
एड्स के उपचार हेतु निम्न में से किस प्रकार की औषधियों का उपयोग किया जाता है? तो एड्स के उपचार हेतु एंटी रेट्रोवायरल औषधियों का प्रयोग किया जाता है। वायरस जनित रोगों का समूह निम्न में से कौन सा है? तो पोलियो और डेंगू ये वायरस से होने वाले रोग हैं। निम्न में से किस रोग के वाहक मच्छर नहीं हैं? तो टाइफाइड मच्छर के द्वारा नहीं होता है, राइट आंसर हो जाएगा। 2005 तक राज्य में चिन्हित एड्स रोगियों की संख्या कितनी थी? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य की संख्या है, तो बारह सौ चौरासी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मानव हस्तक्षेप के कारण हुए पर्यावरण परिवर्तन का मानव स्वास्थ्य पर कैसा प्रभाव हो रहा है? तो मानव हस्तक्षेप के कारण पर्यावरण परिवर्तन पर मानव स्वास्थ्य पर जो है घातक प्रभाव हो रहा है, इसके बारे में आप समझ सकते हैं। एसपीएम किससे संबंधित है? तो एसपीएम वायु प्रदूषण से संबंधित है, राइट आंसर हो जाएगा। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से पृथ्वीवासियों को बचाने वाली गैस कौन सी है? तो ओजोन गैस जो है सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से पृथ्वीवासियों को बचाती है। ध्वनि प्रदूषण को मापने की इकाई क्या है? तो डेसिबल ध्वनि प्रदूषण को मापने की इकाई है। निम्न में से कौन सा मनुष्य के रक्त में मिलने वाला प्रतिजन नहीं है? तो ओ मनुष्य के रक्त में मिलने वाला प्रतिजन नहीं है। रुधिर वर्ग ओ वाली स्त्री का विवाह रुधिर वर्ग ए बी वाले पुरुष से होने पर उत्पन्न शिशुओं में पाया जाने वाला रुधिर वर्गों की संभावना क्या हो सकती है? तो उनमें रुधिर वर्गों की संभावना 50% हो जाएगी। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एबीओ रुधिर वर्ग का नियंत्रण करने वाले जीन विकल्पी संख्या अनुसार कितने होते हैं? तो तीन होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए A B O. Next question देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, पादपों की आर्थिक महत्व की दृष्टि से अध्ययन की शाखा क्या कहलाती है? तो इसे हम आर्थिक वनस्पति विज्ञान के नाम से जानते हैं। इनमें से कौन सा पादप तेल उत्पादन नहीं करता है? तो अरहर तेल उत्पादन नहीं करता है, यह दाल का उत्पादन करती है। तो दोस्तों ये था science के मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चंस का वीडियो। आगे की सीरीज देखने के लिए चैनल पर बने रहिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए, कमेंट करके बताइए कैसा लगा वीडियो, शेयर जरूर करें, लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। दोस्तों मैं रंजीत पांडे आपके लिए लेकर आया हूं science के मोस्ट इंपॉर्टेंट 200 क्वेश्चंस का वीडियो। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस हैं, हर exam के लिए मास्टर वीडियो है, अपने ग्रुप में जरूर शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो पुराने वीडियो देखने के लिए प्लेलिस्ट में जाकर एक बार चेक कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के हम आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को नहीं देख पाता है तो उस व्यक्ति को कौन सा नेत्र रोग है? तो वह मायोपिया नेत्र रोग से पीड़ित होता है। समुद्री घास, समुद्री पौधे किस कुल में आते हैं? तो ये फेओफाइसी कुल में आते हैं। ऑप्शन नंबर फेओफाइसी सही उत्तर हो जाएगा। मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी प्रायः किसकी बनती है? तो यह कैल्शियम ऑक्सलेट की बनती है। स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम कौन सा है? तो एमाइलेज एंजाइम सही उत्तर हो जाएगा।
मनुष्य के में गुणसूत्र जो है उनकी द्विगुणित संख्या कितनी होती है? तो टोटल 46 गुणसूत्र होते हैं। उपार्जित प्रतिरक्षाहीनता लक्षण किसके द्वारा संक्रमित होता है? तो यह विषाणु वायरस के द्वारा, एड्स जो है विषाणु के द्वारा होता है। स्वस्थ व्यक्ति का सामान्य रक्तचाप क्या होता है? तो 120 80 सिस्टोलिक डायस्टोलिक प्रश्न का सही उत्तर है। किस अंग की गड़बड़ी के कारण मधुमेह की बीमारी की संभावना बढ़ती है? तो अग्नाशय की गड़बड़ी के कारण मधुमेह की बीमारी की संभावना बढ़ती है। पूसा मोहित, पूसा अभिषेक, पूसा उर्मिल, पूसा मनहर एवं पूसा रंजना किस पुष्पीय पौधे की किस्म है? तो ये गुलाब की किस्म है। ज्योत्सना, उर्मिल, गुलाब, शबनम एवं उवैशी किस पुष्पीय लघु पौधे की नई किस्म है? तो ये ग्लेडियोलस पौधे की नई किस्म है। एंटीसेप्टिक द्वारा चिकित्सा की खोज किसने की थी? तो जोसेफ लिस्टन ने सबसे पहले चिकित्सा की खोज की थी। कीट पतंगों के अध्ययन के विज्ञान को क्या कहते हैं? तो इसे एंटीमोलॉजी कहते हैं। शहद के निर्माण में परिवर्तन होता है किसका? तो सुक्रोज का डेक्सट्रोज में परिवर्तन होता है। क्रायोजेनिक विज्ञान की वह शाखा है जिसमें किसका अध्ययन करते हैं? तो निम्न ताप और उसके अनुप्रयोग का अध्ययन करते हैं। एथलीट फुट नामक बीमारी किसके द्वारा होती है? तो यह फंगस के कारण से होती है। कैल्विन स्केल पर मानव शरीर का तापमान कितना होता है? तो 310 कैल्विन होता है। विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो रक्त क्षीणता, एनीमिया रोग होता है। इलेक्ट्रॉन न्यूनता वाला परमाणु क्या कहलाता है? तो यह धनायन प्रकृति का परमाणु होता है। न्यूक्लियर रिएक्टर में मॉडरेटर का प्रमुख काम क्या होता है? तो न्यूट्रॉन की गति को कम करना होता है। ई बराबर एम सी स्क्वायर ये किसका सूत्र है? तो आइंस्टीन का द्रव्यमान ऊर्जा संबंध का सूत्र है। विद्युत परिपथ पर लगाए जाने वाला फ्यूज का तार किसका बना होता है? तो यह लेड और टिन दोनों की मिश्र धातु का बना होता है। गहरे समुद्र में गोताखोर द्वारा वायु के स्थान पर कौन सी गैस मिश्रित की जाती है? यानी कि ऑक्सीजन के साथ में हीलियम का मिश्रण होता है सांस लेने के लिए। किस वैज्ञानिक ने अपने पुत्र के साथ भौतिकी का नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था? तो सर विलियम हेनरी ब्रैग ने पुत्र विलियम लॉरेंस ब्रैग के साथ में 1915 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था। मानव हार्मोन इंसुलिन कहाँ से उत्पन्न होता है? तो यह अग्नाशय से उत्पन्न होता है। जीन डायोड का उपयोग सदैव किया जाता है तो जीनर डायोड का उपयोग उत्क्रम अभिनति में किया जाता है। अंडे के सफेद भाग में क्या होता है? तो इसमें प्रोटीन मुख्यतः पाया जाता है। लार ग्रंथियों द्वारा कौन सा एंजाइम स्रावित होता है? तो टाइलिन स्रावित होता है। मानव शरीर में कौन से प्रतिपिंडों का निर्माण करती है जो प्रतिरक्षा के लिए जिम्मेदार हैं? तो श्वेत रक्त कोशिकाएं जो होती हैं मानव शरीर में प्रतिरक्षा का काम करती हैं। फोटो इलेक्ट्रिक सेल बदलता है किसको? तो प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। कंप्यूटर की क्लॉक स्पीड मानी जाती है तो मेगा हर्ट्ज और गीगा हर्ट्ज में मापी जाती है। औषधीय पौधे रजनीगंधा का वानस्पतिक नाम क्या है? तो पैलीएंथस औषधीय पौधे रजनीगंधा का वैज्ञानिक नाम है। अच्छा, इसका पूरा नाम है पैलीएंथस ट्यूबरोसम। अगला क्वेश्चन है, आईसीएआर के अंतर्गत कुल कितने कृषि विज्ञान केंद्र कार्यरत हैं? तो कुल पाँच सौ अट्ठावन कृषि विज्ञान केंद्र कार्यरत हैं।
पीत ज्वर किसके द्वारा संचरित होता है? तो एडीज एडीज मच्छर के द्वारा यह पीत ज्वर संचरित होता है। पाश्चुरीकरण की क्रिया में दूध को गर्म करते हैं कैसे? तो तिरसठ डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर 30 मिनट तक के लिए गर्म करते हैं। सीसा पेंसिलों में सीसे का प्रतिशत कितना होता है? तो जीरो प्रतिशत होता है। संवेग की बीमा क्या है? तो M L T minus one square प्रश्न का सही उत्तर, माइनस वन का स्क्वायर सही उत्तर हो जाएगा। मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तो तंत्रिका कोशिका सबसे बड़ी कोशिका है। केचुए में हृदय की संख्या कितनी होती है? तो चार हृदय होते हैं। रेबीज का इलाज किसने ढूंढा था? तो लुई पाश्चर ने ढूंढा था। जेनर ने सर्वप्रथम किस रोग का टीका बनाया था? तो चेचक रोग का टीका बनाया था। बेरी बेरी बीमारी किस विटामिन की कमी के कारण होती है? तो विटामिन बी वन थायमिन की कमी के कारण होती है। पानी का अधिकतम घनत्व किस तापमान पर होता है? तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। न्यूटन सेकंड किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो यह संवेग का मात्रक है। प्राकृतिक में नाइट्रोजन चक्र का होना किस तथ्य की ओर संकेत करता है? तो वायुमंडल में नाइट्रोजन की कभी ना समाप्ति होने का। डेमोग्राफी में किसका अध्ययन करते हैं? तो जनसंख्या का अध्ययन करते हैं। लाल चींटियों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। रोल्ड गोल्ड में क्या होता है? तो नब्बे प्रतिशत तक तांबा और दस प्रतिशत एल्यूमिनियम होता है। डाउन विधि द्वारा सोडियम क्लोराइड में कौन सी गैस बनती है? तो क्लोरीन गैस बनती है। चिली सॉल्ट पीटर किसका अयस्क है? तो सोडियम का अयस्क है। फिलोसफर वूल किस यौगिक को कहते हैं? तो जिंक ऑक्साइड जेडएनओ को कहते हैं। अमीटर का प्रयोग शंट के प्रतिरोध से कैसा होता है? तो कम होता है। अश्रु गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो क्लोरोएसिटोफिनोन है। परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मात्रक क्या है? तो कार्बन बारह है। एलपीजी गैस सिलेंडर में लीकेज पता करने के लिए उसमें गंधयुक्त पदार्थ कौन सा मिलाया जाता है? तो इथाइल मरकेप्टेन मिलाते हैं। कठिन परिश्रम के पश्चात पेशियों में थकावट का मुख्य कारण क्या है? तो पेशियों में लैक्टिक अम्ल का जमा हो जाना। मनुष्यों में टिटनेस का कारण क्या होता है? तो यह बैक्टीरिया के कारण से होता है। कौन सा ग्रह अपने अक्ष पर चक्कर पूरा करने में लगभग उतना ही समय लेता है जितना पृथ्वी? तो मंगल ग्रह सही उत्तर हो जाएगा। गार्डन पी के हाइब्रिडाइजेशन से कौन से वैज्ञानिक संबंधित हैं? तो ग्रेगर मेंडल संबंधित है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस का लोकप्रिय व्यावसायिक नाम क्या है? तो इसको हम शुष्क बर्फ के नाम से भी जानते हैं। किस विटामिन को हार्मोन माना जाता है? तो विटामिन डी एक प्रकार से हार्मोन भी है। किस प्राणी के प्लाज्मा में हीमोग्लोबिन का विलय होता है? तो केंचुआ के प्लाज्मा में विलय हो जाता है। लोहे में जंग को रोकने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो जस्ते की परत चढ़ा देते हैं। क्विक सिल्वर कही जाने वाली धातु कौन सी है? तो इसको हम पारा के नाम से जानते हैं। आतिशबाजी में जलने में हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो बैरियम के कारण होता है। नाभिकीय रिएक्टर में ग्रेफाइट का उपयोग किसके रूप में करते हैं? तो यह मंदक के रूप में होता है न्यूट्रॉन की गति को धीमा करने के लिए। मानव शरीर में संक्रमण रोकने में सहायता करने वाला विटामिन कौन सा है? तो विटामिन ए है। बारूद किस किस का मिश्रण होता है? तो नाइटर, सल्फर और चारकोल का मिश्रण होता है।
मच्छर वाहित प्रमुख रोग कौन से हैं? तो डेंगू ज्वर, मलेरिया, फाइलेरियासिस, ये सब मच्छर वाहित रोग हैं। सभी सूक्ष्म जीवों में सबसे अधिक अनुकूलनशील तथा विविधतापूर्ण कौन है? तो बैक्टीरिया सही उत्तर हो जाएगा। किस विटामिन की हीनता से शाम को रात्रि में मंद्र दृष्टि हो जाती है? तो विटामिन ए की हीनता से होता है। मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि वृद्धि हार्मोन रेमेटोट्रोपिन उत्पादित करती है? तो पीयूष ग्रंथि सही उत्तर हो जाएगा। कोबाल्ट ऑक्साइड कांच का कौन सा रंग प्रदान करती है? तो गहरा नीला रंग प्रदान करती है। ग्लूकोज से एथिल अल्कोहल बनाने के उत्प्रेरक के प्रयोग के रूप में किसका करते हैं? तो उत्प्रेरक जाइमेज का प्रयोग करते हैं। कैल्सीफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो विटामिन डी का राइट आंसर हो जाएगा। कैलो कैलोरोमाइसिटिन का प्रयोग किस रोग के उपचार के लिए करते हैं? तो टाइफाइड के उपचार के लिए कैलोरोमाइट्रो कैलेरोमाइसिटिन का उपयोग करते हैं। पेलाग्रा नामक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन बी फाइव की कमी से होता है। पृथ्वी के गुरुत्व से निकलने के लिए आवश्यक न्यूनतम प्रक्षेपण वेग कितना है? तो ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड है। कौन सा अम्ल दूध से दही बनाता है? तो लैक्टिक अम्ल सही उत्तर हो जाएगा। फिटकरी गंदले पानी को किस प्रक्रिया के द्वारा शुद्ध करती है? तो उपचयन विधि के द्वारा शुद्ध करती है। चंद्रयान प्रथम का प्रक्षेपण कहाँ से किया गया है? तो सतीश धवन प्रक्षेपण केंद्र से किया गया है, जो श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में है। शरीर में किसकी मात्रा बढ़ जाने पर हृदय रोग होने का खतरा होता है? तो कोलेस्ट्रॉल सही उत्तर हो जाएगा। चंद्रयान वन को किस रॉकेट से प्रक्षेपित किया गया था? तो P S L V C eleven से प्रक्षेपित किया गया था। थायरॉक्सिन क्या है? तो यह एक हार्मोन है। ओजोन परत कहाँ पर स्थित है? तो समताप मंडल में स्थित है। टेमेरिड इमली में, टेमेरिड इमली में कौन सा अम्ल होता है? तो टार्टरिक अम्ल होता है। मानव शरीर में संक्रमण रोकने में सहायता करने वाला विटामिन कौन सा है? तो विटामिन ए है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? तो hydrous calcium sulphate C S O four two H two O. Vitamin E का रासायनिक नाम क्या है? तो टोकोफेरॉल सही उत्तर है। ग्रुप ए रक्त वाले व्यक्ति को किस रक्त ग्रुप का माना जाता है? तो वह ए तथा ओ ग्रुप को रक्त दे सकता है। मानव शरीर में ऑक्सीजन को लाने और ले जाने का वाहक कौन है? तो रुधिर में हीमोग्लोबिन जो होता है वही यह काम करता है। मलेरिया का परजीवी क्या होता है? तो प्लाज्मोडियम वाइवैक्स प्रश्न का सही उत्तर है। एक बाइट कितने बिट्स के बराबर होते हैं? तो आठ बिट्स के बराबर होते हैं। सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो विटामिन डी प्राप्त होता है। चांदी कौन सा यौगिक मुख्यतः फोटोग्राफी में प्रयुक्त होता है? तो सिल्वर ब्रोमाइड सही उत्तर है। हीरा और ग्रेफाइट किसके अपर रूप हैं? तो कार्बन के अपर रूप हैं। एंटोमोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? तो कीटों का अध्ययन करते हैं। पारिस्थितिक विज्ञान इकोलॉजी का संबंध किस विषय से है? तो वातावरण से संबंधित है। जेनेटिक्स में किसका अध्ययन करते हैं? तो अनुवांशिकता और गुणसूत्र का अध्ययन करते हैं। पृथ्वी की भ्रमण गति कितनी है? तो 28 किलोमीटर प्रति मिनट है। एक किलोग्राम पदार्थ के तुल्य ऊर्जा किस क्रम में होती है? तो 1017 जूल के बराबर होती है।
विद्युत की वह मात्रा जिससे 108 ग्राम सिल्वर कैथोड पर एकत्रित हो जाए वह क्या कहलाती है? तो उसे हम एक फैराडे कहते हैं। किसकी हीनता के कारण पेलाग्रा होता है? तो pantothenic acid vitamin B five की कमी से होता है। अल्जाइमर रोग में मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो मस्तिष्क प्रभावित होता है। अनुवांशिकी के जनक किन्हें माना जाता है? तो ग्रेगर जॉन मेंडल को मानते हैं। पायरोमीटर का प्रयोग किसके मापन के लिए करते हैं? तो उच्च तापमान के मापन के लिए करते हैं। वायुमंडल की सबसे नीची परत कौन सी है? तो क्षोभ मंडल है। मानव शरीर में रक्त की अपर्याप्त आपूर्ति को क्या कहते हैं? तो इस्कीमिया कहते हैं। बीसीजी किस बीमारी के प्रतिरक्षा प्रदान करता है? तो टीबी से प्रतिरक्षा प्रदान करता है। साबुन के बुलबुले पर श्वेत प्रकाश डालने पर दिखाई देने वाले रंग जो है किस घटना के कारण होते हैं? तो प्रकाश के व्यतिकरण के कारण होते हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट का वाणिज्यिक नाम क्या है? तो बेकिंग सोडा है। कार्बन तिथि निर्धारण में कार्बन का कौन सा समस्थानिक प्रयोग करते हैं? तो सी सिक्स सिक्स सी फोर्टीन प्रश्न के लिए सही उत्तर जाएगा कार्बन चौदह। पारे की बूंद का संपर्क में लाने से वे मिलकर एक बड़ी बूंद बना लेते हैं। इसका कारण क्या है? पृष्ठ तनाव के कारण न्यूनतम पृष्ठीय क्षेत्रफल बनाए रखने के लिए ऐसा वह करते हैं। रेफ्रिजरेटर का फ्रीजर सबसे ऊपरी भाग में लगाया जाता है, क्यों? तो यह संवहन धारा के समुचित प्रवाह से सारे भीतर भाग को ठंडा ठंडा करके रख सके इसलिए। चंद्र ग्रहण तब होता है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है। रेडियो कार्बन किसकी आयु निर्धारण करने की टेक्निक है? तो जीवाश्मों की आयु निर्धारण करने की टेक्निक है। ध्रुव तारा गतिमान आभासित क्यों नहीं होता है? क्योंकि वह पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की सीध में स्थित है, इसलिए। भारी जल में हाइड्रोजन के स्थान पर क्या होता है? तो ड्यूटेरियम होता है। विख्यात कृषि वैज्ञानिक नॉर्मन बोरलॉग को किस विषय में नोबेल पुरस्कार मिला था? तो शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था। अंतर्राष्ट्रीय धान अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो फिलीपींस में है। हाइपर एमनेसिया क्या है? तो असाधारण स्मरण शक्ति प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। स्ट्रोप ट्रोपोस्फियर भाग पृथ्वी की ऊंचाई कितनी होती है? तो जीरो से सोलह किलोमीटर होती है ट्रोपोस्फियर की ऊंचाई। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मीजोस्फीयर भाग की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? तो 50 से 80 किलोमीटर होती है। थर्मोस्फीयर का विस्तार कितना होता है? तो 80 से 500 किलोमीटर होता है। और एटमॉस्फेयर अर्थात वायुमंडल में जल वाष्प की मात्रा कितनी होती है? तो 0.4 परसेंट होती है। रतौंधी किसकी कमी के कारण से होती है? तो विटामिन ए की कमी के कारण से होती है। रुधिर में यूरिक अम्ल उच्च मात्रा में किस रोग का लक्षण है? तो यह गठिया का लक्षण होता है। पोलियो का पहला प्रभावशाली टीका किसने बनाया था? जोनास ई सॉल्क ने बनाया था। अनुवांशिकता को नियंत्रित करने वाले कारकों का जीन का नाम किस वैज्ञानिक ने रखा था? तो डब्ल्यू एल जॉनसन ने रखा था। प्लास्टिक उद्योग में पीवीसी किसके उत्पादन के लिए प्रयुक्त होता है? तो पॉलीविनाइल क्लोराइड के उत्पादन के लिए प्रयुक्त होता है। भूमि से टकराकर किस गुण के कारण फुटबॉल गेंद ऊपर उछलती है? तो अपनी प्रत्यास्थता के कारण यह ऊपर उछलती है। न्यूनतम ताप पर होने वाली परिघटनाओं का विज्ञान विषय क्या कहलाता है? तो इसे हम क्रायोजेनिक्स कहते हैं। कंप्यूटर हेतु आवश्यक चिप किससे बनाए जाते हैं? तो सिलिकॉन के बनते हैं। सूर्य पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाने का कौन सा ग्रहण होता है? तो सूर्य ग्रहण होता है। इनसेट प्रधान नियंत्रण सुविधा कहाँ पर उपलब्ध है? तो तिरुवनंतपुरम केरल में स्थित है। कौन सा ग्रह अठासी दिन में सूर्य का चक्कर लगा लेता है? तो बुध ग्रह सही उत्तर हो जाएगा।
बैरियम मील का प्रयोग किसके लिए करते हैं? तो आहार नलिका के एक्सरे के लिए कोई अवरोधक जानने के लिए करते हैं। प्राकृतिक यूरेनियम यूरेनियम 235 की मात्रा लगभग कितनी होती है? तो प्राकृतिक यूरेनियम में यूरेनियम 235 की मात्रा 0.7 परसेंट होती है। टिटनेस रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो तंत्रिका तंत्र और मांसपेशियाँ। कौन सी निष्क्रिय गैस वायुमंडल में सबसे अधिक पाई जाती है? तो ऑर्गन सही उत्तर हो जाएगा। कलपक्कम एटॉमिक पावर प्लांट में ईंधन के रूप में किसका प्रयोग करते हैं? तो थोरियम का प्रयोग करते हैं। नाभिक के धनावेशित होने की खोज किसने की थी? तो लॉर्ड रदरफोर्ड ने की थी। एक व्यक्ति का भार लिफ्ट में अपने भार का दूना होता है तो लिफ्ट का त्वरण क्या होगा? तो जी के ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर होगा। हर्ट्ज किसका मात्रक है? तो आवृत्ति का मात्रक है। एक नैनोमीटर कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है? तो 10 के ऊपर माइनस सेवन की घात सेंटीमीटर सही उत्तर है। घेंघा रोग किसकी कमी के कारण से होता है? थायरोक्सिन की कमी के कारण से होता है। डीपीटी का टीका किन रोग की रोकथाम के लिए लगाया जाता है? तो यह डिप्थीरिया, कुकर खांसी और टेटनस की रोकथाम के लिए लगाते हैं। पौधे नाइट्रोजन का उपयोग किस रूप में करते हैं? तो नाइट्रेट के रूप में करते हैं। डेंड्रोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? तो वृक्षों का अध्ययन करते हैं, झाड़ियों का अध्ययन करते हैं। नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन नियंत्रक के रूप में किसका प्रयोग करते हैं? तो कैडमियम या बोरॉन का प्रयोग करते हैं। एस्ट्रोडी क्या है? तो ब्रह्मांड के विकास का अध्ययन करने वाला जापानी एक्सरे उपग्रह है। हाइड्रोजन के समस्थानिक का नाम क्या है? तो प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटेनियम है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर है? तो तिरुवनंतपुरम में है। कॉपर सल्फेट को गर्म करने पर उसका रंग कैसा हो जाता है? सफेद हो जाता है। जोसेफ प्रीस्टली ने किस गैस की खोज की थी? तो ऑक्सीजन की खोज की थी। बायोगैस का मुख्य घटक क्या होता है? तो मीथेन सही उत्तर है। किस तत्व की द्रव्यमान संख्या ए परमाणु संख्या जेड और किसी तत्व के परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी? तो न्यूट्रॉन की संख्या ए माइनस जेड, प्रोटॉन की संख्या जेड और इलेक्ट्रॉन की संख्या जेड होगी। कुल्थी एक दलहनी पौधा है जिसमें दाना और चारे दोनों का प्रयोग होता है। इसमें किसकी अधिकता पाई जाती है? तो प्रोटीन की अधिकता पाई जाती है। लेग्यूम शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है? तो लैटिन शब्द से हुई है। फसलों में बीटी बेसिलस थुरी थुरिनजिर्गसनस क्या है? तो यह एक मृदा जीवाणु है। कोणीय संवेग एवं रेखीय संवेग की विमा क्या है? तो कोणीय संवेग की है M L T minus one square और कोणीय संवेग की है, रेखीय संवेग की है M L T minus one square. दोनों की लगभग एक जैसे ही सम, समझ में आती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। railway ट्रैक के मोड़ या एक वक्र के निकट ब्राह बाह भाग में सामान्यतः किसके लिए उठाया जाता है? तो railway ट्रैक के तीव्र क्षय को रोकने के लिए उठाया जाता है। शहद का मुख्य अवयव क्या है? तो फ्रक्टोज है। मानव रचना के संदर्भ में एंटीबॉडीज क्या है? तो प्रोटीन्स हैं। दृश्य प्रकाश का वर्णक्रम तरंग दैर्ध्य का परास कितना है? तो 4000 एमस्ट्रॉन्ग से 8000 एमस्ट्रॉन्ग होता है। कंपन तल और ध्रुवण तल के बीच में कितना कोण होता है? तो 900 डिग्री का कोण होता है। विद्युत चुंबक किससे बनाए जाते हैं? तो नर्म लोहे के बनते हैं। हाइड्रोजन की खोज किसने की थी? तो कैवेंडिश ने की थी। ऑक्सीकरण में इलेक्ट्रॉन कैसे होते हैं? तो पृथक होते हैं। 18 कैरेट सोने में सोने का प्रतिशत कितना होता है? तो पचहत्तर प्रतिशत होता है। प्रोटीन हीनता जन्य रोग कौन सा है? तो क्वाशियोरकर है। स्तनधारियों में तितली तिल्ली प्लीहा का काम क्या होता है? तो रक्तोत्पादक ऊतक के रूप में होता है। डीएनए क्या है? तो डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड है। डी टू ओ क्या है? तो यह भारी जल है। हैवी वाटर क्या है?
हैवी वाटर में हाइड्रोजन के स्थान पर क्या प्रयोग करते हैं? तो ड्यूटेरियम प्रयोग करते हैं। पेलाग्रा रोग किस पोषक तत्व की लगातार कमी से होता है? तो नियासिन विटामिन बी टू की कमी के कारण होता है। कार ड्राइवर की सुरक्षा के लिए उपयोग किए जाने वाले एयर बैग में क्या होता है? तो सोडियम एजाइड होता है। किस किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट होता है। ऊष्मा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए क्या प्रयोग करते हैं? तो थर्मोकपल का प्रयोग करते हैं। इसरो का पूर्ण नाम क्या है? तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन सही उत्तर है। वसा को पचाने में कौन सा एंजाइम संबंधित है? तो लाइपेज है। टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो आंतें प्रभावित होती हैं। विटामिन बी ट्वेल्व की बीमारी से कौन, किसका, विटामिन बी ट्वेल्व किस बीमारी के लिए प्रयोग करते हैं? तो एनीमिया के प्रयोग के लिए करते हैं, एनीमिया के इलाज के लिए। क्लोरोफिल में किस तत्व की उपस्थिति के कारण पत्तियों का रंग हरा हो जाता है? तो मैग्नीशियम की उपस्थिति के कारण। आवर्त सारणी के निर्माणकर्ता के नाम पर किस तत्व का नाम रखा गया है? तो मेंडेलेवियम 101 नंबर का तत्व है। बड़े द्वारक के दूरदर्शी किस प्रयोजन के लिए बनाए जाते हैं? तो अधिक विभेदन क्षमता के लिए प्रयोग करते हैं, उसको प्राप्त करने के लिए बनाए जाते हैं। स्पाइनल कॉर्ड तथा मस्तिष्क की झिल्ली पर सूजन आ जाने से कौन सी बीमारी होती है? तो मेनिंजाइटिस बीमारी होती है। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ है? तो तिरुवनंतपुरम में है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स कहाँ पर है? तो कोडाईकनाल तमिलनाडु में है। दाब मापने का मात्रक क्या है? पास्कल है, जो पास्कल के बराबर होता है दाब मापने का। न्यूटन और जो पास्कल है वो एक न्यूटन मीटर प्रति स्क्वायर, प्रति मीटर स्क्वायर दाब के बराबर होता है। संवेग परिवर्तन की दर किसके बराबर होती है? तो आरोपित बल के बराबर होती है। एयर कंडीशनर किसको नियंत्रित करता है? तो ताप और आर्द्रता को। कंप्यूटर के संबंध में डॉस क्या है? तो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम है। कंप्यूटर में प्रोग्राम की सूची को क्या कहते हैं? तो मेन्यू कहते हैं। विरंजक चूर्ण कैसे बनता है? तो शुष्क बुझे हुए चूने को 400 ग्राम 400 सेंटीग्रेड तापमान पर गर्म करके उसके ऊपर क्लोरीन गैस प्रवाहित करके बनते हैं। प्रतिजैविक पेनिसिलिन किससे प्राप्त होती है? तो कवक से प्राप्त होती है। भारत द्वारा प्रक्षेपित प्रथम उपग्रह का नाम क्या था? तो आर्यभट्ट था। मानव आमाशय में कौन सा अम्ल होता है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। न्यूटन सेकंड किसका मात्रक है? तो संवेग का मात्रक है। किस ताप पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है? तो 40 डिग्री से, माफ करिएगा, 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है। सीरीज आगे चलती रहेगी, 5000 क्वेश्चन है। नेक्स्ट वीडियो जल्द ही मैं लेकर आऊंगा। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लाइक जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल knowledge पंडित पर। दोस्तों मैं रंजीत पांडे आपके लिए इस वीडियो में 200 gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं और ये सभी वन लाइनर फॉर्मेट में है, तो वीडियो बहुत जल्दी कंप्लीट होगा। और ये रिपीटेड क्वेश्चन है जो हर एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, तो आप इनको जरूर पढ़ लें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? तो देवनागरी सही उत्तर हो जाएगा। हमारी आकाश गंगा का नाम क्या है? तो दुग्ध मेखला या मिल्की वे हमारी आकाश गंगा का नाम है। हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो उद्दंड मार्तंड सही उत्तर हो जाएगा। तुलसीदास कृत रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई है? तो अवधी सही उत्तर है। हरियाणा के राज्य कवि कौन कहलाते हैं? तो उदय भानु हंस सही उत्तर हो जाएगा। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहां से हुई थी? तो एथेंस यूनान में 1896 से हुई थी। भारत ने किस ओलंपिक खेल में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है? तो हॉकी प्रश्न का सही उत्तर है। भारत ने आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक कहां और कब जीता था? तो 1980 मॉस्को में जीता था। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के बाद होता है? तो चार वर्षों के बाद होता है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहां पर है? तो यह लुसान स्विट्जरलैंड में है। 2012 में ओलंपिक कहां पर हुआ था? तो लंदन में हुआ था। ओलंपिक ध्वज में कितने गोले होते हैं? तो पांच गोले होते हैं। एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन है? तो माइकल फेल्प्स है। अगला क्वेश्चन है, सन 2020 में ओलंपिक खेल कहां पर हुए थे? तो टोक्यो जापान में हुए थे। 2012 के ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? तो बैडमिंटन से है। भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? तो 1900 में भाग लिया था। ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो कर्णम मल्लेश्वरी है। बैक टू द वेदास, वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था? तो महर्षि दयानंद सरस्वती ने दिया था। प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किसने की थी? तो श्यामलाल गुप्त पार्षद ने की थी। पशुओं में मिल्की फीवर बीमारी किसकी कमी से होती है? तो कैल्शियम की कमी से होती है। मानव शरीर के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर करते हैं? तो गुर्दा प्रश्न का सही उत्तर है। किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला था? तो यहाँ पर अमर्त्य सेन प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खान किस वाद्य यंत्र में विख्यात हैं? तो शहनाई में विख्यात वाद्य यंत्र जो है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान जो बजाते हैं वह शहनाई है। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो सी राजागोपालाचारी थे। भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से हुआ है? तो रूस सही उत्तर हो जाएगा। उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? तो हिमाद्री सही उत्तर है। विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? तो जापान की जुनको तबाई थी। पीलिया किस अंग का रोग है? तो यह यकृत या लीवर का रोग है। द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है? तो यह पास्कल का नियम है। क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? तो मैग्नीशियम सही उत्तर हो जाएगा। एलपीजी गैस में क्या होती है? तो ब्यूटेन होती है। किसने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था? तो जेम्स प्रिंसेप सही उत्तर है। किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया? तो उपगुप्त सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? तो अकबर प्रश्न का सही उत्तर है। अमृतसर शहर की स्थापना किसने की थी? तो गुरु रामदास ने की थी। गदर पार्टी का संस्थापक कौन था? तो लाला हरदयाल थे। सिख इतिहास में लंगर प्रथा किसने शुरू की? तो गुरु अंगद देव ने शुरू की। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद है। किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित करी थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक सही उत्तर हो जाएगा। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन में। चीनी यात्री हेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो नालंदा सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा रक्त समूह सर्वदाता कहलाता है? तो ब्लड ग्रुप ओ सर्वदाता कहलाता है। मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? तो दो सौ छह हड्डियां होती हैं। सूर्य के प्रकाश में कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो विटामिन डी प्राप्त होता है। मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है? तो मलेरिया सही उत्तर हो जाएगा। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल सही उत्तर है।
प्रकाश की गति कितनी होती है? तो तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, सबसे पहले किसने बताया? तो कॉपरनिकस सही उत्तर है। प्रकाश वर्ष का संबंध किससे है? तो यह खगोलीय दूरी का मात्रक है। स्वर्ण मंदिर कहाँ पर है? तो हैदराबाद में, माफ करिएगा, अमृतसर में स्थित है। चार मीनार कहाँ पर है? तो हैदराबाद में स्थित है। कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? तो यह दिल्ली में स्थित है। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पर है? तो मुंबई में स्थित है। इंडिया गेट कहाँ पर स्थित है? तो यह नई दिल्ली में स्थित है। ताजमहल कहाँ पर स्थित है? तो आगरा में स्थित है। आजाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ पर हुई है? तो सिंगापुर में हुई थी इसकी स्थापना। शिक्षक दिवस कब मनाते हैं? तो पाँच सितंबर को मनाते हैं। खेल दिवस कब मनाते हैं? तो उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाते हैं? तो मेजर ध्यानचंद सही उत्तर हो जाएगा। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाते हैं? पांच जून को मनाते हैं। करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो महात्मा गांधी सही उत्तर है। जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस सही उत्तर हो जाएगा। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस सही उत्तर हो जाएगा। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो दयानंद सरस्वती सही उत्तर है। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो भगत सिंह सही उत्तर हो जाएगा। तो मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा का नारा किसने दिया था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस सही उत्तर है। आराम हराम है का नारा किसने दिया? तो जवाहरलाल नेहरू सही उत्तर हो जाएगा। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? तो लाल बहादुर शास्त्री सही उत्तर हो जाएगा। मारो फिरंगियों को नारा किसने दिया? तो मंगल पांडे सही उत्तर है। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है का नारा किसने दिया? तो रामप्रसाद बिस्मिल सही उत्तर हो जाएगा। भारत का नेपोलियन किसे कहते हैं? तो समुद्रगुप्त सही उत्तर है। सती प्रथा का अंत सबसे अधिक प्रयास किस समाज सुधारक का रहा? तो राजा राममोहन राय के प्रयासों से सती प्रथा का अंत हुआ। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो स्वामी विवेकानंद सही उत्तर हो जाएगा। महात्मा गांधी का जन्म दिवस किस तिथि को मनाते हैं? तो दो अक्टूबर सही उत्तर हो जाएगा। महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या है? तो मोहनदास करमचंद्र गांधी है। गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? तो रविंद्रनाथ टैगोर सही उत्तर हो जाएगा। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ पुस्तक के लेखक कौन है? तो महात्मा गांधी सही उत्तर है। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो भारत रत्न सही उत्तर हो जाएगा। फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार कौन सा है? तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार सही उत्तर हो जाएगा। भारत का सर्वोच्च वीरता पदक कौन सा है? परमवीर चक्र सही उत्तर हो जाएगा। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? तो कालिदास सही उत्तर हो जाएगा। कंप्यूटर का पिता किसे कहते हैं? तो चार्ल्स बेबेज सही उत्तर हो जाएगा। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? तो यूरी गागरिन सही उत्तर हो जाएगा। चंद्रमा पर कदम रखने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग सही उत्तर हो जाएगा। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय कौन है? तो राकेश शर्मा सही उत्तर हो जाएगा। प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम क्या है, जिसे क्या है और उसे कब छोड़ा गया? तो आर्यभट्ट को छोड़ा गया था सन उन्नीस सौ पचहत्तर में, पहला भारतीय उपग्रह था। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? तो बान की मून सही उत्तर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की स्थिति को मनाते हैं तो आठ मार्च को मनाते हैं। घेंगा रोग किसकी कमी से होता है? तो यह आयोडीन की कमी से होता है। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? तो अग्नाशय सही उत्तर हो जाएगा। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो यह फुटबॉल से संबंधित है। भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? तो हीराकुंड बांध सही उत्तर हो जाएगा। संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं की मान्यता दी गई है? तो बाईस भारतीय भाषाओं को मान्यता दी गई है आठवीं अनुसूची में। चीन की मुद्रा का नाम क्या है? तो यूनान सही उत्तर हो जाएगा, युआन।
रेड क्रॉस के संस्थापक कौन है? तो हेनरी ड्यूरांट हैं। हीमोग्लोबिन की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो एनीमिया सही उत्तर हो जाएगा। भारत कोकिला किसे कहते हैं? तो सरोजनी नायडू को कहते हैं। दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवाना शुरू किया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाना शुरू किया था। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो मदन मोहन मालवीय जी थे। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो चाणक्य, जिन्हें हम कौटिल्य के नाम से भी जानते हैं। विवेकानंद स्मारक कहाँ पर है? तो यह कन्याकुमारी में है। दक्षेस का मुख्यालय कहाँ पर है? तो काठमांडू नेपाल में है। दक्षेस में कितने देश सदस्य हैं? तो आठ देश सदस्य हैं, भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, भूटान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? तो लगभग 7516 किलोमीटर है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। विश्व में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? तो भारत सही उत्तर हो जाएगा। ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी? तो शेरशाह सूरी सही उत्तर है। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो बेरी बेरी सही उत्तर है। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो स्कर्वी सही उत्तर हो जाएगा। दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता? तो विटामिन सी नहीं होता है। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो रिकेट्स रोग होता है। विटामिन की कमी में खून का थक्का नहीं जमता है, तो विटामिन के की कमी अगर हो जाती है शरीर में तो खून का थक्का नहीं जमता है। विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? तो बांझपन रोग होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो एस्कॉर्बिक अम्ल सही उत्तर हो जाएगा। वसा में घुटन घुलनशील विटामिन कौन से हैं? तो ए और ई वसा में घुलनशील है, बाकी जो भी विटामिन है वो वसा में घुलनशील होते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। वसा में घुलनशील विटामिन ए, डी, ई के और पानी में घुलनशील विटामिन विटामिन जो है बी और सी। साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो NaCl सही उत्तर हो जाएगा। हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो नाइट्रस ऑक्साइड N2O सही उत्तर है। धवन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम कार्बोनेट है। पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तो तांबा और जस्ता का मिश्रण है। कैल्सीफेरोल विटामिन का रासायनिक नाम है तो विटामिन डी सही उत्तर हो जाएगा। नेत्रदान में दाता के किस भाग का दान करते हैं? तो कॉर्निया सही उत्तर है। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबाल्मिन में कोबाल्ट होता है। कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? तो बोन मेरो अस्थि मज्जा में होता है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाते हैं? तो 28 फरवरी को मनाते हैं। ब्लड प्रेशर मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग करते हैं। कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी क्या है? तो रोम रीड ओनली मेमोरी सही उत्तर हो जाएगा। किस अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में विभाजित हो गई थी? तो 1907 के सूरत अधिवेशन सही उत्तर हो जाएगा। तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? तो राजा राज प्रथम चोल ने बनवाया था। मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो अमरकोट के दुर्ग में हुआ था। 2014 का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित हुआ था? तो ब्राजील में हुआ था। 2018 का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित हुआ था? तो यह रूस में हुआ था। 2014 के कॉमनवेल्थ खेल कहाँ पर हुए थे? तो ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुए थे। 2015 का क्रिकेट विश्व कप कहाँ पर आयोजित हुआ था? तो न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष करता है। भारत के प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? तो गणेश वासुदेव मावलंकर हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था? तो अनुच्छेद 370 सही उत्तर हो जाएगा। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष करता है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया सही उत्तर है। हैदराबाद किस नदी के किनारे है? तो मूसी नदी सही उत्तर हो जाएगा।
विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो मैक्सिको सही उत्तर है। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो वेटिकन सिटी है। स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो भूमध्य सागर और लाल सागर सही उत्तर हो जाएगा। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो प्रशांत महासागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर सही उत्तर है। भारत के संघीय क्षेत्र दादर नगर हवेली की राजधानी कौन सी है? तो सिलवासा सही उत्तर हो जाएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो राजस्थान सही उत्तर है। पृथ्वी दिवस कब मनाते हैं? तो 22 अप्रैल को मनाते हैं। फूलों की घाटी किस राज्य में है? तो उत्तराखंड में है। 2011 में निर्मित राष्ट्र दक्षिणी सूडान की राजधानी क्या है? तो जूबा है। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है। आईन अकबरी का लेखक कौन है? तो अबुल फजल है। होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? तो यह टेनिस से संबंधित है। देशबंधु के नाम से कौन जाना जाता है? तो चित्तरंजन दास सही उत्तर है। भारत के सबसे पहली फ़िल्म कौन सी? तो राजा हरिश्चंद्र प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो स्टेपिस हड्डी होती है। और सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो फीमर होती है, जो जांग में होती है। अच्छा, स्टेपिस हड्डी शरीर के किस अंग में स्थित होती है? कमेंट करके बताइए। मानव शरीर में कितनी पेशियां हैं? तो 639 पेशियां हैं। लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो 120 दिन का होता है। जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाते हैं, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो जस्तीकरण या गैल्वनाइजेशन या गैल्वनीकरण कहते हैं। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है? तो यकृत है। भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र कहाँ पर लगा था? तो दिग्बोई असम में लगा था। यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में योगदान के लिए देते हैं? तो विज्ञान के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए देते हैं। हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने कराया था? तो कुली कुतुब शाह ने करवाया था। कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहां पारित हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पारित हुआ था। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो यह दूध से संबंधित है। भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन कौन सा है? तो फेरी क्वीन है। भारत में आपातकाल की प्रथम घोषणा कब हुई थी? तो चीनी आक्रमण के समय 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा था भारत में? तो आंध्र प्रदेश सही उत्तर हो जाएगा। भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? तो मोहम्मद बिन कासिम था 712 ईस्वी में। सेल्यूकस का राजदूत जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था कौन था? तो वह मेगस्थनीज था। श्रीलंका का पुराना नाम क्या है? तो यह सीलोन है। विटामिन की खोज किसने की थी? तो फंक ने की थी। स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु होती है? तो आयरन, क्रोमियम और निकल की मिश्र धातु होती है। कांसा किसकी मिश्र धातु होती है? तो कॉपर और टिन की मिश्र धातु होती है। स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को कब संबोधित किया था? तो अठारह सौ तिरानवे में संबोधित किया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? तो इक्कीस जून को होता है। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ में दिया था। साइमन कमीशन के बहिष्कार के दौरान लाठीचार्ज से किस नेता की मृत्यु हो गई थी? तो लाला लाजपत राय सही उत्तर है। भारत में प्रथम निर्मित कंप्यूटर का नाम क्या था? तो सिद्धार्थ था। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में है? तो ऋग्वेद में है। मानव शरीर में पाचन की क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? तो छोटी आंत सही उत्तर हो जाएगा। अनुवांशिकता के नियमों का प्रतिपादन किसने किया था? तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था। मानव द्वारा सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया गया? तो तांबा सही उत्तर है। बॉल पेन किस सिद्धांत पर काम करता है? तो पृष्ठ तनाव के सिद्धांत पर काम करता है। रेशम कीड़े की किस वृक्ष की कोमल पत्तियों पर पाले जाते हैं? तो शहतूत सही उत्तर है। राजस्थान का खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो तांबे की खदान के लिए। पृथ्वी के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? तो शुक्र ग्रह है।
मनुष्य की आंख किस वस्तु का प्रतिबिंब बनाती, मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? तो रेटिना पर बनता है। सूर्य से पृथ्वी पर ऊष्मा का संचरण किस विधि के द्वारा होता है? तो विकिरण सही उत्तर है। डीएनए की द्विगुणित कुंडली का पता किसने लगाया? तो वॉटसन और क्रिक ने लगाया था। ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है? तो डेसिबल सही उत्तर है। मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है? तो एपिकल्चर सही उत्तर हो जाएगा। किसी वेबसाइट के प्रथम पृष्ठ को क्या कहते हैं? तो होम पेज कहते हैं। गाड़ियों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो उत्तल दर्पण सही उत्तर है। सामान्य परिस्थितियों में हवा में ध्वनि की गति कितनी होती है? तो 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। वह एकमात्र कौन सा ग्रह है जो अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम की दिशा में घूमता है? तो शुक्र सही उत्तर हो जाएगा। सूर्य में सर्वाधिक गैस कौन सी है? तो हाइड्रोजन है। पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो शुक्र है। सौरमंडल की आयु कितनी है? तो छह अरब वर्ष है। कौन सा पुच्छल तारा छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है? तो हेली पुच्छल तारा सही उत्तर हो जाएगा। सीरीज आगे यूं ही चलती रहेगी। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। प्लीज अपने ग्रुप में शेयर जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करने के साथ साथ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। दोस्तों मैं आपके लिए रोज सीरीज लेकर आता हूं। आज आपके लिए प्रश्न लेकर आया हूं हिस्ट्री टॉपिक से और ये प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस हैं। 50 प्रश्न की ये सीरीज आपके लिए mcq क्वेश्चन पे मिलने वाली है। तो पूरा वीडियो देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। हर एग्जाम के लिए मास्टर वीडियो है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, दसवीं शताब्दी के किस भाष्यकार के भाष्य को सर्वाधिक स्वीकृति मिली थी? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा मेघातिथि। मेघातिथि नाम का वह भाष्यकार था जिसके भाष्य को सर्वाधिक स्वीकृति मिली थी। अगला प्रश्न है, राजपूत काल में व्यापार एवं वाणिज्य में हुए ह्रास का यानी कि नुकसान का प्रमुख कारण क्या था? तो राजपूत काल में व्यापार में हुए नुकसान का प्रमुख कारण था मुक्त भूमि अनुदानों से सामंत वर्ग का प्रभुत्व बढ़ना। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, राष्ट्रकूट के शासनकाल में साम्राज्य के प्रशासन के विभाजन का सही क्रम क्या था? राष्ट्रकूटों के शासनकाल में साम्राज्य के प्रशासन के विभाजन का सही क्रम क्या था? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्र, विषय और भुक्ति। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, सुलेमान ने किस राज्य को रुहमा कहकर पुकारा था? सुलेमान ने किस राज्य को रुहमा कहकर पुकारा था? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा पाल राज्य को सुलेमान ने रुहमा कहकर पुकारा था। अगला प्रश्न आपके सामने है, किस स्थान से प्राप्त अभिलेख से विदित होता है कि नागभट्ट द्वितीय ने तुरुष्क तथा सैंधव को पराजित किया था? यहां पर आपको बताना है कौन से अभिलेख से प्राप्त जानकारी के अनुसार नागभट्ट द्वितीय ने तुरुष्क और सैंधव को पराजित किया था। तो ये अभिलेख ग्वालियर में उपस्थित है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, उत्तर वैदिक काल में न्यायालय को क्या कहा जाता था? उत्तर वैदिक काल में न्यायालय को क्या कहा जाता था? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा विदथ। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। उत्तर वैदिक काल में न्यायालय को विदथ कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, अगला प्रश्न है, यदि पुरोहित बलि नहीं देंगे तो सूर्योदय नहीं होगा, यह उक्ति किस ग्रंथ की है? यदि पुरोहित बलि नहीं देंगे तो सूर्योदय नहीं होगा, यह उक्ति किस ग्रंथ की है? तो यह शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विषय के क्षेत्र में हड़प्पा कालीन सभ्यता में विभिन्नता पाई जाती है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा घरों के आकार में। ऑप्शन नंबर डी, घरों के आकार इस विषय के क्षेत्र में हड़प्पा कालीन सभ्यता में विभिन्नता पाई जाती है। अगला प्रश्न आपके सामने है, बहाबी आंदोलन का दमन किसने किया था? बहाबी आंदोलन का दमन किसने किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड एल्गिन प्रथम ने बहाबी आंदोलन का विलय या दमन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दशराज्ञ युद्ध का संबंध इनमें से किससे है? दशराज्ञ या दशराज युद्ध का संबंध इनमें से किससे है? तो राइट आंसर हो जाएगा सुदास। ऑप्शन नंबर सुदास दशराज्ञ युद्ध से संबंधित व्यक्ति हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रश्न आपसे पूछा गया है, हड़प्पा संस्कृति के स्थलों का सर्वाधिक संकेंद्रण निम्न में से किसके किनारे प्राप्त हुआ है? तो हड़प्पा संस्कृति के स्थलों का सर्वाधिक संकेंद्रण जो है यह घग्गर और काह हाकरा नदी के किनारे। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक संकेंद्रण स्थल जो है घग्गर और हाकरा नदी के किनारे हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अशोक तथा मौर्य साम्राज्य का पतन निम्नलिखित में से किसकी रचना है? अशोक तथा मौर्य साम्राज्य का पतन इनमें से किसकी रचना है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा रोमिला थापर की रचना है अशोक तथा मौर्य साम्राज्य का पतन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, नौ सौ बहत्तर ईस्वी में किस शासक ने राष्ट्रकूटों की राजधानी मान्यखेत पर आक्रमण कर तहस नहस कर डाला? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा नौ सौ बहत्तर ईस्वी में राष्ट्रकूट शासक परमार शासक सीयक ने मान्यखेत पर आक्रमण कर उसे तहस नहस कर डाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर शैव शिक्षा केंद्र नहीं था? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा माउंट आबू स्थान जो है यहाँ पर शैव शिक्षा केंद्र नहीं था। तांबे की मूर्तियों का एक निधान जिसे प्रायः हड़प्पा संस्कृति काल से संबंधित किया जाता है, कहां से प्राप्त हुआ है? तो तांबे की मूर्तियों का एक निधान जिसे प्रायः हड़प्पा संस्कृति काल से संबंधित माना जाता है, यह दाइमाबाद से प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक काल में निष्क किस अंग के आभूषण को कहते थे? तो ऋग्वैदिक काल में गले के आभूषण को निष्क नाम से जाना जाता था।
नेक्स्ट है, सुमेरिया के सूसा नगर से प्रायः तीस मोहरों का जिस सिंधु नगर से संबंध है वह कौन सा है? तो सुमेरिया सुमेरिया के सूसा नगर से प्राप्त हुई तीस मोहरों का जिस सिंधु नगर से संबंध है वह है लोथल। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर है। अशोक के किस अभिलेख में यह उल्लेखित है कि उसने लुम्बिनी गांव के धार्मिक कर माफ कर दिए थे और मालगुजारी के रूप में आठवां हिस्सा तय किया था? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा रुम्मिनदेई अभिलेख जो है उससे हमें यह पता चलता है कि लुम्बिनी गांव के धार्मिक कर माफ कर दिए थे और मालगुजारी के रूप में आठवां हिस्सा तय किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस वैज्ञानिक को वर्ष 1917 में नाइट की उपाधि प्रदान की गई थी? तो वैज्ञानिक जिसका नाम option number Jagdish Chandra Bose right answer है इस प्रश्न के लिए, इन्हें नाइट की उपाधि 1917 में प्रदान की गई थी। बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? तो बक्सर का युद्ध जो है 22 अक्टूबर 1764 को लड़ा गया था, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी के लोगों को संभवतः निम्न में से किस प्रसाधन और श्रृंगार सामग्री की जानकारी नहीं थी? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को केश रंग रोगन, जिसे हम खिजाब के नाम से भी कहते हैं, इस सामग्री की जानकारी नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस उपनिषद में मृत्यु संबंधी चर्चा की गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा कठोपनिषद में मृत्यु संबंधी चर्चा की गई है, सही उत्तर है। नेक्स्ट है आपके सामने, जगत ईश्वर है और ईश्वर ही हमारी आत्मा है, इस विचारधारा को निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में प्रतिपादित किया गया है? तो जगत ईश्वर है और ईश्वर ही हमारी आत्मा है, इस विचारधारा को ब्रह्म सूत्र में जो है प्रतिपादित किया गया है, राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर वैदिक काल में कौन सा कराधान से संबंधित विचार सत्य है? तो उत्तर वैदिक काल में केवल वैश्यों पर कर का भार था, राइट आंसर हो जाएगा, यह विचार सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला आपके सामने, पूर्व वैदिक काल में राजा पर किसका नियंत्रण रहता था? तो पूर्व वैदिक काल में राजा पर सभा और समिति का नियंत्रण रहता था, ऑप्शन नंबर सभा और समिति इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने है, कश्मीर में उत्पल वंश की स्थापना किसने की थी? तो कश्मीर में उत्पल वंश की स्थापना जो है अवंती वर्मन ने की थी, ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर है। हड़प्पा कालीन लोग किसके साथ समृद्ध व्यापार करते थे? आपके पास ये चार ऑप्शन है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो हड़प्पा कालीन लोग जो हैं अफगानिस्तान, मेसोपोटामिया, बहरीन, इन सभी के साथ में संबंधित व्यापार करते थे। किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था? तो सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह जी ने फारसी में जफरनामा लिखा था, राइट आंसर हो जाएगा option number C Guru Gobind Singh. ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंधित गवर्नर जनरल कौन है? ठगी प्रथा, प्रथा के उन्मूलन से संबंधित गवर्नर जनरल कौन है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक ठगी प्रथा के उन्मूलन से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते थे? इनमें से कौन से राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते थे? तो अवध राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते थे। निम्न में से कौन आर्यन पेशवा के नाम से मशहूर थे? तो आर्यन पेशवा के नाम से राजा महेंद्र प्रताप मशहूर थे। ऑप्शन नंबर राजा महेंद्र प्रताप सही उत्तर हो जाएगा।
कविराज मार्ग नामक ग्रंथ की रचना करने वाला शासक किस वंश का था? तो कविराज मार्ग नामक ग्रंथ की रचना करने वाला शासक जो है यह राष्ट्रकूट वंश का था। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूना पैक्ट निम्न में से किससे संबंधित था? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो पूना पैक्ट जो है दलित वर्ग से संबंधित था। ऑप्शन नंबर दलित वर्ग प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बाल अधिकारों के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय आयोग की स्थापना कब की गई? तो भारत में बाल अधिकारों के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय आयोग की स्थापना सन 2007 में की गई। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। भारत के किस क्रांतिकारी को 11 अगस्त 1908 को फांसी की सजा दी गई थी? तो भारत के क्रांतिकारी खुदीराम बोस जी को, खुदीराम बोस जी को 11 अगस्त 1908 में फांसी की सजा दी गई थी। सिंधु सभ्यता में कुंभकारों के भट्टों के अवशेष कहां से मिले हैं? तो सिंधु सभ्यता में कुंभकारों के भट्टों के अवशेष जो हैं यह मोहनजोदड़ो से मिले हैं। निम्न में से कौन सा आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप है? तो आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीनतम रूप पाली है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों द्वारा सबसे अधिक प्रयुक्त की जाने वाली धातु कौन सी थी? तो सबसे ज्यादा प्रयुक्त की जाने वाली धातु सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के द्वारा कांस्य थी। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। मालवा गुजरात महाराष्ट्र किस शासक ने पहली बार जीता था? तो मालवा गुजरात महाराष्ट्र जो है चंद्रगुप्त मौर्य शासक ने पहली बार जीते थे। सही उत्तर हो जाएगा। तमिलों के सबसे प्राचीन देवता इनमें से कौन हुआ करते थे? तो तमिलों के सबसे प्राचीन देवता जो हैं मुरुगन देवता थे। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। विभिन्न हड़प्पा कालीन स्थलों से बिखरे हुए अस्थि अवशेष या कंकालों से क्या निष्कर्ष निकाला जा सकता है? तो विभिन्न हड़प्पा कालीन स्थलों से बिखरे हुए अस्थि अवशेष या कंकालों से हम यह पता कर सकते हैं कि यहाँ किसी प्रकार का सैनिक आक्रमण हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्राचीन भारत में निम्न में से कहां पर राजतंत्र था? तो प्राचीन भारत में राजतंत्र जो है कौशाम्बी, मगध, कौशल इन सभी प्रांतों में राजतंत्र हुआ करता था। प्राचीन में मोस्टली राजतंत्र ही हुआ करता था। प्राचीन भारत का वह प्रसिद्ध शासक कौन था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य वह शासक था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था। संगम काल में विदेश व्यापार के विकसित होने के कारण सर्वाधिक सहायक माना जा सकता है। तो विदेश व्यापार सर्वाधिक विकसित होने का मुख्य कारण था अरब, मिस्र तथा रोम का तमिल प्रदेश से सीधा व्यापारिक मार्ग होना, ये व्यवसाय के सबसे ज्यादा बढ़ने का मुख्य कारण था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा के लोगों के सामान्य घरेलू बर्तन किसके बने होते थे? तो हड़प्पा के लोगों को जो बर्तन यूज करते थे वो मिट्टी से अच्छी तरह पकाए गए चित्रांकित बर्तन हुआ करते थे।
नेक्स्ट है, हड़प्पा निवासियों द्वारा अपने नगरों से पलायन करने का सबसे युक्ति संगत कारण कौन सा होता था? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा जलीय परिवर्तन। जलीय परिवर्तन हड़प्पा निवासियों द्वारा अपने नगरों से पलायन करने का सबसे युक्ति संगत कारण प्रतीत होता है। नेक्स्ट आपके सामने है, मगध के अजातशत्रु का सदैव किस गणराज्य के साथ में युद्ध रहा करता था? तो मगध के अजातशत्रु का सदैव वैशाली गणराज्य के साथ में युद्ध रहा करता था। सौंदरानंद निम्न में से किसकी रचना है? तो सौंदरानंद जो है यह अश्वघोष की रचना है, सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संगम काल के तीन प्रमुख शक्ति चोल, चेर और पांड्य के मध्य संघर्ष का मुख्य कारण क्या था? तो चोल, चेर और पांड्य इन सभी के मध्य संघर्ष का मुख्य कारण उपजाऊ नदी तट वाले भूभाग पर नियंत्रण की आकांक्षा करना था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी विशेषता हड़प्पा कालीन आंतरिक व्यापार से संबंधित नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा क्षेत्रीय तथा अंतर क्षेत्रीय, माफ करिएगा यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यह पूर्णतः, यह पूर्णतः वस्तु विनिमय व्यापार था, यह जो है हड़प्पा कालीन आंतरिक व्यापार से संबंधित नहीं था। राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आपके पास में क्वेश्चंस की सीरीज, आगे भी क्वेश्चन है, चलिए देख लेते हैं। मोहनजोदड़ो के नगर दुर्ग में निर्मित विशाल स्नानागार को निम्न में से किस प्रयोजन के लिए संभवतः प्रयुक्त नहीं किया जाता था? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ये संभवतः प्रयोग नहीं कर सकते थे अनावृष्टि अथवा अन्य किसी प्रकार की आपातकालीन स्थिति में उपयोग किए जाने वाले जन संग्रह के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में से किसका शासन था? तो सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर जो है नंद वंश का शासन था। राइट आंसर हो जाएगा। बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहां भेजा था? तो बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए तक्षशिला में अशोक को भेजा था। संगमकालीन शासक करिकाल का संबंध किस राजवंश से था? तो करिकाल का संबंध जो है चोल राजवंश से था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा वासियों द्वारा कृषि युक्त फसलें कौन सी थीं? तो गेहूं, जौ और सरसों ये हड़प्पा वासियों के द्वारा कृषि युक्त फसलें थीं। हड़प्पाकालीन लगभग सभी नगरों में विशाल अन्नागार थे, कारण क्या था? तो विशाल अन्नागार होने का मुख्य कारण जो है ये सभी था। ऑप्शन नंबर करों का भुगतान उपज तथा जीन्स के रूप में किया जाता था, इसलिए अन्नागार एक प्रकार का सार्वजनिक कोष था। गांव के अतिरिक्त या अधिशेष उत्पादन को नगरों में रखा जाता था। खाद्यान्नों का संग्रह व्यापार के प्रयोजन के लिए किया जाता था। तो उपरोक्त सभी सही उत्तर हो जाएगा। सिकंदर, भारत में सिकंदर की सफलता का मुख्य कारण क्या था? तो भारत में सिकंदर की सफलता का मुख्य कारण भारत में केंद्रीय शक्ति का ना होना था। निम्न में से कौन सा मौर्य वंश के पतन का कारण नहीं था? तो मौर्य वंश के पतन का कारण उत्तर भारत में विदेशी आक्रमण होने लगे थे, यह नहीं था। बाकी सब मौर्य वंश के पतन का कारण था।
संगम के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा संगम के संबंध में ये सभी कथन सत्य हैं। प्रथम संगम की अध्यक्षता अगत्तिनियार ने की थी, द्वितीय संगम की अध्यक्षता अगत्तिनियार और लोकतप्पियम के बारी बारी की थी, तृतीय संगम की स्थापना नक्कीरर ने की थी। तो ये सभी कथन सत्य है। हड़प्पा सभ्यता में चावल का उत्पादन कहाँ पर होता था? तो लोथल में हड़प्पा सभ्यता में चावल का उत्पादन हुआ करता था। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो आपके लिए कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ऑन करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।